तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए लेटेस्ट और धमाकेदार वीडियो में। और आज के इस एक वीडियो में हम लोग टेंथ क्लास के non hindi के ऑल चैप्टर का मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने वाले हैं। जी हाँ, जितना भी मैं आप लोगों को टेंथ क्लास के non hindi का जितना भी चैप्टर है वन बाई वन करके मैं आप लोग को ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट करा दी थी वन बाई वन करके ऑल चैप्टर का। और जो आप लोग को ढूंढने में दिक्कत हो रहा था कि चैप्टर वन का ऑब्जेक्टिव कहाँ है, टू का कहाँ है, थ्री का कहाँ है, कभी कभी आप लोग को मिल भी नहीं रहा था और आप हमें कमेंट करके पूछ रहे थे कि चैप्टर नंबर एटीन का कहाँ गया ऑब्जेक्टिव, नाइनटीन का कहाँ गया। तो ये जो आप लोग को ढूंढने में दिक्कत हो रही थी, सभी दिक्कत और परेशानियों को आज के इस वीडियो में मैं खत्म कर दी हूँ। आज के इस एक वीडियो में टेंथ क्लास के non hindi का ऑल चैप्टर का, जी हाँ ऑल चैप्टर का ऑल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट करने वाले हैं। मतलब सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आज के इस वीडियो में खत्म हो जाने वाला है, एकदम वन शॉट आप बोल सकते हैं। टेंथ क्लास के non hindi का आज का ये जो वीडियो है ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का complete video, one shot video है, जिसमें सभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन शामिल है। सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आज के इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट कर लेंगे। तो क्योंकि आज के इस एक वीडियो में हम लोग टेंथ क्लास के non hindi का ऑल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट करने वाले हैं, तो आप लोग सोच सकते हैं कि ये वीडियो आप लोग के लिए कितना इंपॉर्टेंट है। एक वीडियो में सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट, यानी कि इस एक वीडियो को देखने के बाद अब आप लोग को टुकड़े टुकड़े वीडियोस को देखने की जरूरत नहीं है, किसी दूसरे वीडियोस को देखने की जरूरत नहीं है। एक वीडियो देखिए, सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर कमांड कर लीजिए और टेंशन फ्री हो जाइए, क्योंकि इन्हीं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में से आप लोग के Board Exam में क्वेश्चन पूछेगा और कहीं से भी नहीं। तो this video is nectar for you, अमृत के समान है। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन हाँ, स्टार्ट करने से पहले एक और ज़रूरी बात मैं आप लोग को बता दूँ कि बहुत जल्द एबाद सर और अमित सर के द्वारा साइंस और एसएसटी का कंप्लीट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का वीडियो अपलोड होने वाला है। एकदम धांसू, एकदम ज़बरदस्त वीडियो अपलोड होगा साइंस एबाद सर के द्वारा, एसएसटी अमित सर के द्वारा। उसको आप लोगों को देखना नहीं भूलना है। मतलब ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का one shot complete video upload होगा, जो कि आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल साबित होने वाला है। तो उसको आप लोग को देखना नहीं भूलना है, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आज के इस वीडियो में मैं कंप्लीट कराने वाली हूँ ना, सबसे पहले तो मैं क्वेश्चन आपके सामने रखूंगी। तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को पढ़ लेने के बाद सबसे पहले आप लोग अपने हिसाब से आंसर दीजिएगा, खुद से आंसर करना है, फिर मैं आप लोग को सही आंसर बताऊंगी। आप लोग को मिला लेना है कि आप लोग का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही हुआ कि नहीं, और इस तरह हर एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर आप लोग को कमांड कर लेना है। अगर आप लोग का आंसर गलत हो जाता है तो निराश होने की जरूरत नहीं है, मैं आप लोग को सही आंसर बताऊंगी तो तुरंत उसका सही आंसर याद कर लीजिएगा, ठीक है। So without any delay let's go to start.
हाँ, तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं लिखा हुआ है यहाँ पर class tenth non Hindi chapter one objective questions, यानी कि चैप्टर वन का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हम लोग करेंगे और इसी तरह chapter two, chapter three, all chapter का मैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करा दूंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला प्रश्न आ चुका है चैप्टर नंबर वन का, ठीक है। सबसे पहला प्रश्न है कि तू जिंदा है तो किस विधा की रचना है। ऑप्शन ए में है कविता, बी में है कहानी, सी में है निबंध और डी में है एकांकी। बताना है कि तू जिंदा है तो नाम का जो चैप्टर है ये क्या है, कविता है कि कहानी है कि निबंध है कि एकांकी है। तो आप लोग को पता होगा कि ये एक कविता है। तू जिंदा है तो ये जो चैप्टर है ये क्या है, एक कविता है, यानी कि option number A is the right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं। दूसरा प्रश्न आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा।
दूसरा सवाल है कि तू जिंदा है तो कविता में जीवन का कौन सा दृश्य प्रस्तुत है? ऑप्शन ए में है गहरे जीवन के राग का, बी में है उत्साह का, सी में है गहरे जीवन के राग एवं उत्साह का और डी में है इनमें से कोई नहीं। बताएं। तो तू जिंदा है तो नाम का जो चैप्टर है कविता, इसमें गहरे जीवन के राग एवं उत्साह का दृश्य प्रस्तुत किया गया है, यानी कि option number C is the right answer. I hope आप लोग ऑप्शन नंबर सी लगाए होंगे, जो कि बिल्कुल सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कवि शंकर शैलेंद्र तू जिंदा है तो कविता में देशवासियों को क्यों संगठित होने की बात करते हैं? ए में है आज़ादी प्राप्ति के लिए, बी में है जुलूस निकालने के लिए, सी में है धरती को स्वर्ग जैसा सुंदर बनाने के लिए और डी में है इनमें से कोई नहीं। इसका भी आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, धरती को स्वर्ग जैसा सुंदर बनाने के लिए जो है ना कवि शंकर शैलेंद्र तू जिंदा है तो कविता में देशवासियों को संगठित होने की बात करते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, कवि मनुष्य को कैसा जीवन जीने की प्रेरणा देता है? ए में है हौसले एवं उत्साहपूर्ण, बी में है अतीत को याद करो, सी में है मौत से डर डर कर और डी में है समय का दुरुपयोग कर। तो बताएं इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? कवि मनुष्य को कैसा जीवन जीने की प्रेरणा देता है? तो option number A is the right answer, हौसले और उत्साहपूर्ण। ऑप्शन नंबर ए हो गया बिल्कुल सही जवाब। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, तू जिंदा है तो कविता में जीवन के किस पक्ष का वर्णन है? ए में है निराशावादी, बी में है आशावादी, सी में है प्रेरणावादी और डी में है साम्यवादी। तो इस कविता में जीवन के आशावादी पक्ष का वर्णन किया गया है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो गया बिल्कुल सही जवाब। Option number B is the right answer. आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कि तू जिंदा है तो डैश द्वारा रचित पाठ है, किसके द्वारा रचा गया है तू जिंदा है तो? ऑप्शन ए में है कबीर दास, बी में है अरुण कमल, सी में है राम वृक्ष बेनीपुरी और डी में है शंकर शैलेंद्र। साफ साफ आंसर दिख जा रहा है ऑप्शन नंबर डी। जी हाँ, शंकर शैलेंद्र द्वारा लिखा गया है तू जिंदा है तो नाम का कविता। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन कि चमन का अर्थ है। ऑप्शन ए में है आकाश, बी में है नदी, सी में है मरुस्थल और डी में है फुलवारी। बता दीजिए फटाफट मेरे आंसर बताने से पहले, चमन का अर्थ क्या होता है? हाँ, फुलवारी, यानी कि option number D is the right answer. ये तो एकदम हलवा क्वेश्चन था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर एट कि कौन सी कविता गहरे जीवन राग और उत्साह को प्रकट करती है? ये भी एकदम हलवा क्वेश्चन है। तू जिंदा है तो, तू जिंदा है कवि जो तू जिंदा है तो नाम का जो कविता है ना, इसी में ना गहरे जीवन और राग का गहरे जीवन के राग और उत्साह को प्रकट किया गया है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो गया बिल्कुल सही जवाब। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है कि हमारे कारवा को किसका इंतजार है? ऑप्शन ए में है रास्ते, बी में है समय, सी में है मंजिलों और डी में है साथी। आप लोग चैप्टर पढ़े हैं ना, तो आप लोग को पता होगा कि हमारे कारवा को मंजिलों का इंतजार है, यानी कि नाइन का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। जी हाँ बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, तू जिंदा है तो जिंदगी की डैश में यकीन कर। किसमें यकीन कर बताना है, रिक्त स्थान की पूर्ति करना है। ऑप्शन ए में है विजय, बी में है सुख, सी में है जीत और डी में है हार। तो तू जिंदा है तो जिंदगी की जीत में यकीन कर, यानी कि option number C is the right answer. बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नई सुबह के संग सदा तुझे मिली, यहाँ पर खाली जगह है, अगर कहीं है स्वर्ग तो उतार ला ज़मीन पर। ऑप्शन ए में है उमंग, बी में है उमर, सी में है तरंग और डी में है स्वराज। बताइए, नई सुबह के संग सदा तुझे मिली नई डैश की जगह क्या रहेगा? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, हाँ उमर रहेगा यहाँ पर। नई सुबह के संग सदा तुझे मिली नई उम्र, option number B is the right answer. Next question की तरफ बढ़ते हैं। स्वराज का अर्थ है, ऑप्शन ए में है राज्य, बी में है आज़ादी, सी में है परतंत्र और डी में है अपना राज्य। तो स्वराज का अर्थ होता है अपना राज्य, ऑप्शन नंबर डी हो गया बिल्कुल सही जवाब। चलिए आगे बढ़ते हैं। तुम अपने सुकर्म से पृथ्वी पर डैश ला सकते हो, क्या ला सकते हो? ऑप्शन ए में है नरक और उसके बाद से बी में है स्वर्ग, सी में है चांद और डी में है तारे। तो तुम अपने सुकर्म से पृथ्वी पर स्वर्ग ला सकते हो, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो गया बिल्कुल सही जवाब। आई होप आप लोग ऑप्शन नंबर बी लगाए होंगे, जो कि बिल्कुल सही जवाब है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कैसा व्यक्ति जिंदा माना जाता है? ए में है निराशा रहित, बी में है घमंडी, सी में है स्वाभिमानी और डी में है आलसी। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, स्वाभिमानी। स्वाभिमानी व्यक्ति जिंदा माना जाता है। आगे बढ़ते हैं। सुबह शाम आकाश का रंग कैसा रहता है? ए में है नीला, बी में है लाल, सी में है हरा और डी में है इनमें से कोई नहीं। तो सुबह शाम आकाश का रंग कैसा रहता है आप लोग जानते हैं ना, इसका option number B is the right answer, लाल। हाँ, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है कि सुख दुख दोनों में एक समान रहने वाले आकाश को देखकर पृथ्वी हो जाती है। ए में है व्यथित, बी में है आनंदित और सी में है मूर्छित और डी में है इनमें से कोई नहीं। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, आनंदित। सुख दुख दोनों में एक समान रहने वाले आकाश को देखकर पृथ्वी जो है ना वो आनंदित हो जाती है। हम्म।
अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 17, कमल की कोमल डंठल को क्या कहते हैं? ए में है मृणाल, बी में है मराल, सी में है तमाल और डी में है कमान। तो कमल की कोमल डंठल को हम लोग कहते हैं मृणाल। ऑप्शन नंबर ए हो गया बिल्कुल सही जवाब। Option number A is the right answer. Next question की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 18, हाँ, हजार भेष धर के आई मौत तेरे द्वार पर, मगर तुझे न छल सकी, चली गई वो हार कर। पंक्ति किस कविता से ली गई है? राइट आंसर आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा चारों ऑप्शन में। हाँ, option number A is the right answer, तू जिंदा है। तो इसी कविता में है ना, हजार भेष धर के आई मौत तेरे द्वार पर, तुझे न छल सकी, चली गई वो हार कर। बहुत ही अच्छा ये लाइन है। आप मतलब बोला जा रहा है कि तेरे द्वार पर हजार भेष धर के आई मौत, लेकिन फिर भी तुझे न छल सकी और चली गई वो हार कर। इतना इंसान के अंदर साहस और हिम्मत होना चाहिए, ये दिखाया गया है। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 कि विनाश के बाद क्या होता है? ऑप्शन ए में है केवल अवशेष बचता है, बी में है सभी सुखी हो जाते हैं, सी में है विध्वंस होता है और डी में है नव निर्माण होता है। आंसर दिख रहा होगा आप लोगों को 19 का ऑप्शन नंबर डी, नव निर्माण होता है, फिर से नया निर्माण होता है। ठीक है। सवाल नंबर 20 कि जमी के पेट में क्या पली है? ऑप्शन ए में है आग, बी में है जलजला, सी में है ए एंड बी दोनों, यानी कि आग और जलजला दोनों, और डी में है स्वराज। सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ए एंड बी दोनों, यानी कि जमी के पेट में आग और जलजला दोनों पली हुई है। अब देखिए यहाँ से आप लोगों का चैप्टर नंबर 2 का ऑब्जेक्टिव स्टार्ट हो रहा है, तो चलिए इसका भी देख लेते हैं। चैप्टर नंबर 2 का सबसे पहला प्रश्न ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है कि प्रेमचंद्र द्वारा रचित पाठ है। ऑप्शन ए में है खेमा, बी में है सुदामा चरित, सी में है ईदगाह और डी में है ठेस। आप लोग जानते हैं प्रेमचंद्र द्वारा कौन सा पाठ लिखा गया है, तो ईदगाह, यानी कि option number C is the right answer. आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 2 कि महमूद ने कौन सा खिलौना खरीदा? ए में है भिश्ती, बी में है सिपाही, सी में है जोकर और डी में है शेर। तो महमूद जो है वो खरीदा रहता है सिपाही। ऑप्शन नंबर बी हो गया बिल्कुल सही जवाब। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कि रमज़ान के कितने दिन बाद ईद का त्यौहार आता है? ए में है 20, बी में है 30, सी में है 40 और डी में है 50। आप लोग जानते हैं रमज़ान के कितने दिन के बाद ईद आता है। एकदम हलवा क्वेश्चन पूछा गया है, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 30। अब सवाल नंबर 4 है कि खंजरी किसने ली थी, खंजरी किसने खरीदी बताना है। ए में है सम्मी, बी में है हामिद, सी में है महमूद और डी में है मोहसिन। तो खंजरी ली थी किसने? सम्मी ने, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो गया बिल्कुल सही जवाब। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर पाँच कि नमाज ख़त्म होने के बाद लोग क्या कर रहे थे? तो आप लोग जानते ही हैं नमाज, ईद का जो नमाज होता है वो ख़त्म होने के बाद सभी लोग एक दूसरे के गले मिलते हैं, यानी कि सभी लोग एक दूसरे के गले मिल रहे थे। Option number A is the right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ईदगाह कहानी के रचयिता कौन है, किसने लिखा है ईदगाह नाम का कहानी? ऑप्शन ए में है शंकर शैलेंद्र, बी में है राम वृक्ष बेनीपुरी, सी में है मोहम्मद इकबाल और डी में है Premchand. Right answer option number D Premchand हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। हामिद ने कितने पैसे का खिलौना खरीदा? ए में है एक पैसे, बी में है दो पैसे, सी में है तीन पैसे और डी में है चार पैसे। तो हामिद के पास तीन पैसे थे ही, तो इसका मतलब वो तीन पैसे का ही खिलौना खरीदा। खिलौना नहीं खरीदता है, चिमटा खरीदता है। आगे बढ़ते हैं। खिलौने किस चीज़ के बने थे? ए में है कागज़ के, बी में है लकड़ी के, सी में है मिट्टी के और डी में है लोहे के। तो खिलौने जो है ना वो मिट्टी के बने हुए थे। Option number C is the right answer. आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन कि मोहसिन के पास कितने प्र, कितने पैसे थे? ए में है दस, बी में है बारह, सी में है आठ और डी में है पंद्रह। मोहसिन के पास पैसे थे पंद्रह रुपये, यानी कि option number D is the right answer. I hope आप लोग डी लगाए होंगे, जो कि बिल्कुल सही जवाब है। ये भी क्वेश्चन कितना बार पूछा गया है तो इसको याद रखें, ठीक है। अगला सवाल है कि महमूद के पास कितने पैसे थे? यहाँ पर पूछा गया था कि मोहसिन के पास कितने पैसे थे, अब पूछा जा रहा है कि महमूद के पास कितने पैसे थे। तो महमूद के पास बारह पैसे थे, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो गया बिल्कुल सही जवाब। आगे बढ़ते हैं। कैसा जीवन बच्चों को बचपन में वयस्क की तरह सोचने के लिए मजबूर कर देता है? ऑप्शन ए में है संपन्न, बी में है अभावग्रस्त, सी में है तनावपूर्ण और डी में है इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर क्या होगा? संपन्न जीवन तो कभी भी बच्चों को वयस्क की तरह सोचने के लिए मजबूर नहीं करेगा, क्योंकि ज़िंदगी में, बच्चों की ज़िंदगी में बचपन में ही हर चीज़ मिल जाएगा, सारी खुशियाँ मिल जाएगी, तो उसको किसी और चीज़ की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी और ज़्यादा वो दिमाग लगाने की ज़रूरत ही उसको नहीं पड़ेगी। लेकिन जब बच्चे के जीवन में किसी चीज़ का अभाव रहता है ना, तब वो वयस्क की तरह सोचना स्टार्ट करता है, यानी कि अभावग्रस्त जीवन ही बच्चों को बचपन में ही वयस्क की तरह सोचने के लिए मजबूर कर देता है। आगे बढ़ते हैं। हामिद की दादी का नाम क्या था? ऑप्शन ए में है शकीना, बी में है अमीना, सी में है रवीना और डी में है सफ़ीना। तो right answer option number B, हाँ अमीना। हामिद की दादी का नाम रहता है अमीना। चलिए आगे बढ़ते हैं। ईदगाह कहानी वंचित बचपन की परिस्थितियों पर किस ढंग से टिप्पणी करती है? ए में है मार्मिक, बी में है सादगी, सी में है बर्बर और डी में है कौतूहल। Right answer is option number A, मार्मिक ढंग से टिप्पणी करती है। ठीक है।
कथा सम्राट के नाम से किसे जाना जाता है? ए में है शिवपूजन सहाय, बी में है राम वृक्ष बेनीपुरी, सी में है अरुण कमल और डी में है प्रेमचंद। तो कथा सम्राट के नाम से जाना जाता है प्रेमचंद को, ऑप्शन नंबर डी हो गया बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पंद्रह कि अभावग्रस्त बच्चे में किस तरह का सोच पैदा किया गया है? ऑप्शन ए में है वयस्क की तरह, बी में है नादान की तरह, सी में है बूढ़े की तरह और डी में है इनमें से कोई नहीं। तो अभावग्रस्त बच्चे में जो कि हामिद रहता है, उस मतलब उस बच्चे में वयस्क की तरह सोच पैदा किया गया है। Option number A is the right answer. I hope आप लोग ए लगाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। चुनौती बच्चों को डैश बना देती है, बताएं क्या बना देती है? ए में है निकम्मा, बी में है आलसी, सी में है क्रोधी और डी में है परिपक्व। फटाफट बता दें। तो चलिए अब मैं इसका आंसर बताती हूँ। सोलह का ऑप्शन नंबर डी परिपक्व बना देती है। चुनौती बच्चों को परिपक्व बना देती है। हामिद के सामने चुनौती था, सभी बच्चे नए नए खिलौने ले रहे हैं, कोई मिठाई खा रहा है, कोई तरह तरह के खिलौने खरीद रहा है, तो वो भी ऐसा खिलौना खरीदे कम पैसे में कि सभी बच्चों के खिलौने से बेहतर हो। ये हामिद के लिए चुनौती था और चुनौती ही बच्चों को परिपक्व बना देती है। यानी कि हामिद ये चुनौती जो है ना उसके सामने था, उसको पूरा करता है और ऐसा खिलौना खरीदता है चिमटा कि सभी बच्चों से उसका खिलौना एकदम ज़बरदस्त और सभी बच्चों से हामिद का खिलौना जो है ना सबसे बढ़िया और अच्छा रहता है। तो ये बात है, चुनौती बच्चों को परिपक्व बना देती है। आगे बढ़ते हैं। ईदगाह कहानी आधारित है। ए में है बाल मनोविज्ञान पर, बी में है नैतिक शिक्षा पर, सी में है आर्थिक जगत पर और डी में है इनमें से कोई नहीं। तो ईदगाह कहानी आधारित है बाल मनोविज्ञान पर। Option number A is the right answer. Next question है क्वेश्चन नंबर अट्ठारह कि हामिद खिलौने की जगह अपनी दादी के लिए क्या खरीदता है, खरीद कर लाता है? तो वो खरीद कर लाता है चिमटा। Option number C is the right answer. एकदम हलवा क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं। अमीना अपनी कोठरी में बैठी क्या कर रही थी? तो रो रही थी, यानी कि option number C is the right answer. देखिए ध्यान से, सो और रो एक साथ है तो आप लोग सो नहीं लगा दीजिएगा। Option number C is the right answer. Amina अपनी कोठरी में बैठी रो रही थी। चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट। ईदगाह कहानी की मुख्य विशेषताएं क्या हैं? ए में है कहानी बाल मनोविज्ञान पर आधारित है, बी में है अभाव एवं चुनौतियां बच्चों को परिपक्व बना देती है, सी में है कहानी में सरल शब्दों का चयन एवं मुहावरे का प्रयोग रोचक है, डी में है कहानी का अंत सुखद है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अभाव एवं चुनौतियां बच्चों को परिपक्व बना देती है। ये ईदगाह कहानी की मुख्य विशेषता है, मतलब मेन फीचर्स बताना है, मुख्य विशेषता, और यही है मुख्य विशेषता कि अभाव एवं चुनौतियां बच्चों को बड़े लोगों की तरह सोचने पर मजबूर कर देती है और परिपक्व बना देती है। ठीक है। इक्कीस नंबर सवाल कि मेले में हामिद ने क्या खरीदा? मेले में हामिद ने खरीदा चिमटा, यानी कि option number B is the right answer. आगे बढ़ते हैं, हामिद ने चिमटा खरीदा और सम्मी ने क्या खरीदा? तो सम्मी बताएं, ए में है पतंग, बी में है जलेबी, सी में है खंजरी और डी में है samosa. Right answer is option number C, खंजरी खरीदता है सम्मी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, मोहसिन ने क्या खरीदा? सम्मी ने तो खंजरी खरीद लिया, मोहसिन क्या खरीदता है? तो वो खरीदता है भिश्ती, यानी कि option number D is the right answer. आगे बढ़ते हैं, नूरे ने मेले में क्या खरीदा? बताएं, नूरे ने मेले में से क्या खरीदा? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी वकील, नूरे वकील खरीदता है। देखिए सारा क्वेश्चन मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, इसीलिए सारे क्वेश्चन का आंसर देने की कोशिश कीजिए। अगर आप लोग का सही होता है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन गलत हो जाता है तो निराश नहीं होना है, सही आंसर याद करते चलना है। पच्चीस नंबर सवाल कि मुहर्रम किस तरह का त्यौहार है? ए में है खुशी का, बी में है उमंग का, सी में है गम का और डी में इनमें से कोई नहीं। Right answer is option number C, Muharram गम का त्यौहार है। अगला सवाल, गांव का ईदगाह कितने कोस दूर था? गांव का जो ईदगाह था ना वो तीन कोस दूर था और तीन कोस दूर पैदल चलकर जाना था हामिद को। आगे बढ़ते हैं, मोहसिन मेले में कौन सी मिठाई खरीदता है? ए में है रेवड़िया, बी में है गुलाब जामुन, सी में है सोहन हलवा और डी में है जलेबिया। तो मोहसिन जो है वो खरीदता है रेवड़िया। Option number A is the right answer. Next question है अट्ठाईस नंबर सवाल कि कौन सी कहानी वंचित बचपन की परिस्थितियों पर मार्मिक ढंग से टिप्पणी करती है? तो वो है Eidgah. Option number D. I hope लगाए होंगे आप लोग, एकदम हलवा क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तुम डरना नहीं अम्मा, तुम डरना नहीं अम्मा, मैं सबसे पहले आऊँगा, बिल्कुल न डरना, यह पंक्ति किस कहानी से ली गई है? तो ये पंक्ति ईदगाह कहानी से ली गई है। ऑप्शन नंबर ए हो गया बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन कि हामिद की दादी का क्रोध बदल गया। ऑप्शन ए में है स्नेह में, बी में है अहंकार में, सी में है ईर्ष्या में और डी में है भय में। तो हामिद का जो क्रोध है, हामिद की दादी का क्रोध वो स्नेह में बदल गया। Option number A is the right answer. अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है आप लोगों का चैप्टर नंबर थ्री का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। चलिए इसको भी फटाफट देख लेते हैं। देखिए सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने वाले हैं सारे चैप्टर का, आप लोगों को अब एक परसेंट भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। सारा ऑब्जेक्टिव आज के इस वीडियो में कंप्लीट कर लेंगे, जितना भी टेंथ क्लास के non hindi के बुक से ऑब्जेक्टिव बन सकता था सारा ऑब्जेक्टिव। ठीक है, तो देखिए सबसे पहला सवाल है, सबसे पहला प्रश्न कि कर्मवीर की क्या पहचान है? ए में है जो कर्म के प्रति निष्ठा रखते हैं, बी में है जो भाग्य के भरोसे बैठे रहते हैं, सी में है आज का काम कल पर टालते हैं और डी में है भाग्य को कोसते रहते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जो कर्म के प्रति निष्ठा रखते हैं वही, मतलब यही है कर्मवीर की पहचान। जो कर्म के प्रति निष्ठा रखते हैं वही कर्मवीर कहलाते हैं, जो अपने कर्म पर विश्वास करते हैं और फल की जितना वो सोचते हैं कि जितना कर्म करोगे उतना ही फल मिलेगा और इसीलिए कर्म करना चाहिए। वो किसी भगवान या फिर खुदा पर विश्वास नहीं करते हैं, सिर्फ अपने कर्म पर विश्वास करते हैं। कर्म के प्रति निष्ठा ही व्यक्ति की डैश का निर्धारण करती है। ए में है सफलता, बी में है विफलता, सी में है योग्यता और डी में इनमें से कोई नहीं। तो कर्म के प्रति निष्ठा ही व्यक्ति की सफलता निर्धारित करती है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो गया बिल्कुल सही जवाब। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, अगला प्रश्न कि कर्मवीर पाठ की विधा है। कर्मवीर नाम का जो चैप्टर है पाठ, ये क्या है? ऑप्शन ए में है निबंध, बी में है कहानी, सी में है कविता और डी में है डायरी। तो कर्मवीर ये जो चैप्टर है ये एक कविता है, यानी कि option number C is the right answer. I hope आप लोग सी लगाए होंगे, जो कि बिल्कुल सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर कि कर्मवीर पाठ के रचयिता कौन है? राइटर, लेखक का नाम बताना है। ऑप्शन ए में है गोपाल सिंह नेपाली, बी में है फणीश्वर नाथ रेणु, सी में है कामता प्रसाद सिंह, डी में है Ayodhya Singh Upadhyay Hariaudh. Right answer is, मैं बता दूं, आप लोग सबसे पहले बताइए मेरे बताने से पहले। चार का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा Ayodhya Singh Upadhyay Hariaudh. Option number D is the right answer. आगे बढ़ते हैं, स्वयं को कर्मवीर सिद्ध करने के लिए क्या बनना होगा? ए में है संकोची, बी में है कर्तव्यनिष्ठ, सी में है तेजस्वी और डी में है निर्लोभी। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी कर्तव्यनिष्ठ। स्वयं को, अपने आप को कर्मवीर सिद्ध करने के लिए हमें कर्तव्यनिष्ठ बनना होगा, हमें कर, अपने कर्तव्य, अपने काम के प्रति निष्ठा रखनी होगी, कर्म पर ही विश्वास करना होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। डैश के द्वारा मनवांछित लक्ष्य की प्राप्ति की जा सकती है, किसके द्वारा बताएं? ऑप्शन ए में है परिश्रम, बी में है चालाकी, सी में है मूर्खता और डी में है बोली। बताइए खाली जगह पर क्या रहेगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, परिश्रम के द्वारा मनवांछित लक्ष्य की प्राप्ति की जा सकती है। भाई कुछ भी अगर आप लोग को प्राप्त करना है, कोई भी लक्ष्य की प्राप्ति करनी है तो परिश्रम तो करना होगा। ठीक है, option number A is the right answer. अगर आप चोरी करना चाहते हैं तो चोरी करने में भी परिश्रम है, या फिर अगर आप सच्चाई पर, सच्चाई के रास्ते पर चलकर खुद से मेहनत कर कर ईमानदारी के साथ अगर आप कुछ लक्ष्य की प्राप्ति करना चाहते हैं तो भी आप लोगों को परिश्रम करना ही होगा। मतलब कुछ भी, अब आप अपना जो भी आपका मनवांछित लक्ष्य है उसकी प्राप्ति के लिए हर इंसान को परिश्रम करना ही पड़ेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। कर्मवीर शीर्षक कविता किस भाषा में लिखी गई है? लेकिन चोरी नहीं करना चाहिए, यह गलत बात है। हम ये बताना चाह रहे हैं ना कि कोई भी हो, चाहे वो गलत काम हो या फिर वो सही काम हो, जो भी आपका मनवांछित लक्ष्य है ना उसकी प्राप्ति के लिए परिश्रम करना ज़रूरी होता है। कोई भी ऐसा काम बताइए जिसको करने के लिए आदमी परिश्रम ना करे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन की कर्मवीर शीर्षक कविता किस भाषा में लिखी गई? ए में है अवधी, बी में है मैथिली, सी में है भोजपुरी और डी में है खड़ी हिंदी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, खड़ी Hindi. Option number D is the right answer. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध की कविता है। ए में है बच्चे की दुआ, बी में है पीपल, सी में कर्मवीर और डी में है Sudama Charit. Right answer is option number C, Karmaveer लिखा गया है अयोध्या सिंह उपाध्याय के द्वारा।
अगला सवाल कि सभ्यता एवं संस्कृति के रक्षक और निर्माणकर्ता है। ए में है साधु, बी में है वीर, सी में है कर्मवीर और डी में है कृषक। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी कर्मवीर। सभ्यता एवं संस्कृति के रक्षक और निर्माणकर्ता कर्मवीर कहलाते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। कर्मवीर पर्वतों को काटकर क्या बना देते हैं? तो कर्मवीर पर्वतों को काट कर बना देते हैं सड़क। ठीक है, पर्वतों से भी वो रास्ता निकाल देते हैं। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सी कविता बताओ से, एक मिनट, बनताओ से जुड़े हुए उन कर्मशील लोगों की बात करती है जो सभ्यता संस्कृति का निर्माण करती है। बताएं। ए में है तू जिंदा है तो, बी में है कर्मवीर, सी में है बच्चों की दुआ और डी में है सुदामा चरित। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी कर्मवीर, क्योंकि ये चैप्टर नंबर थ्री है तो चैप्टर नंबर थ्री से ही ज़्यादा क्वेश्चन उठाया गया है और सारा क्वेश्चन तो चैप्टर नंबर थ्री का ही है, तो इसीलिए आगे बढ़ते हैं। लोहे के चने चबाना मुहावरे का अर्थ क्या है? ए में है बहुत गुस्सा होना, बी में है खुशी मनाना, सी में है कड़ी मेहनत करना, डी में है शर्मिंदा होना। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी कड़ी मेहनत करना लोहे के चने चबाना मुहावरे का अर्थ है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। देखकर बाधा विविध बहुविघ्न घबराते नहीं, रह भरोसे भाग के दुख भोग पछताते नहीं। प्रस्तुत पंक्ति किस कविता से ली गई है? पता होगा आप लोगों को, ये भी एकदम हलवा क्वेश्चन है। Option number A is the right answer, Karmaveer से लिया गया है। देखकर बाधा विविध बहुविघ्न घबराते नहीं, जो कर्मवीर लोग होते हैं ना, वो बाधा को देखकर, परेशानियों को देखकर घबराते नहीं, वो सहज बने रहते हैं, वो साहसी होते हैं, उनके अंदर साहस होता है, वो सहज बने रहते हैं और वो दुख भोग पछताते नहीं, रह भरोसे भाग के दुख दुख भोग पछताते नहीं, यानी कि वो अपने भाग के भरोसे नहीं रहते हैं कि मेरे भाग में लिखा था तो ये ऐसा हो गया, मेरे भाग में यही लिखा था, ऐसे नहीं होते। वो अपने कर्म पर विश्वास करते हैं, वो कर्मवादी होते हैं, ना कि भाग्यवादी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। भूल कर भी दूसरों का मुंह कभी तकते नहीं, कौन ऐसा काम है जिसे कर वे सकते नहीं, किससे किसको कहा गया है? तो ऑप्शन नंबर डी कर्मवीर को कहा गया है कि भूल कर भी दूसरों का मुंह कभी तकते नहीं, कौन ऐसा काम है कर जिसे वे सकते नहीं, ये कर्मवीर को कहा गया है। आगे बढ़ते हैं। कर्मवीर भीड़ में क्या नहीं दिखाते? कर्मवीर जो है ना वो भीड़ भीड़ में चंचलता नहीं दिखाते हैं। आगे बढ़ते हैं फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चिलचिलाती धूप को जो चांदनी देवे बना, काम पड़ने पर करे जो डैश का भी सामना। डैश के जगह पर क्या रहेगा बताएं? काम पड़ने पर भी करे जो डैश, यानी कि शेर का भी सामना, यानी कि option number A is the right answer. I hope आप लोग ए लगाए होंगे, जो कि बिल्कुल सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कर्मवीर कांच को क्या करके दिखा देते हैं? ए में है रतन, बी में है शीशा, सी में है कार्बन और डी में है पत्थर। तो कर्मवीर कांच को कांच को रतन करके दिखा देते हैं। ऑप्शन नंबर ए हो गया बिल्कुल सही जवाब। आगे बढ़ते हैं, हीरा किससे बनता है? तो हीरा जो है वो बनता है कार्बन से, ये भी एकदम हलवा क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं, कवि सैकड़ों मरुभूमि से क्या बहा देने की बात करता है? कवि सैकड़ों मरुभूमि से नदियाँ बहा देने की बात करता है, यानी कि option number B is the right answer. उज्ज्वल का अर्थ क्या है? उज्ज्वल का अर्थ होता है चमकीला। ऑप्शन नंबर बी हो गया बिल्कुल सही जवाब। अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है आप लोगों का चैप्टर नंबर फोर का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। देखिए सारे क्वेश्चन पर आप लोगों को कमांड कर लेना है, क्योंकि सारा क्वेश्चन आज के इस एक वीडियो में हम लोग करने वाले हैं। सारा का सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, एक भी आप लोगों को छोड़ना नहीं है। इसके अलावा और दूसरा कोई ऑब्जेक्टिव हो ही नहीं सकता है। सारा का सारा आज के इस एक वीडियो में कवर हो जाने वाला है टेंथ क्लास के non hindi का ऑब्जेक्टिव। ठीक है, तो देखिए चैप्टर नंबर फोर का सबसे पहला प्रश्न है कि बालगोबिन भगत किस विधा की रचना है। बालगोबिन भगत नाम का चैप्टर है, ये किस विधा की रचना है? क्या ये एक कविता है कि निबंध है कि रेखा चित्र है कि कहानी है? बताएं। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बालगोबिन भगत जो है ना ये एक रेखा चित्र है। I hope आप लोग सी लगाए होंगे, जो कि बिल्कुल सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कि बालगोबिन भगत के रचनाकार हैं, इस चैप्टर के राइटर कौन है, लेखक कौन है, बताना है। ए में है प्रेमचंद, बी में है रामवृक्ष बेनीपुरी, सी में है शिव पूजन सहाय, डी में है रामधारी सिंह दिनकर। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, रामवृक्ष बेनीपुरी जो है ना वो बालगोबिन नंबर बालगोबिन भगत नाम के चैप्टर के राइटर हैं। आगे बढ़ते हैं, रचनाकार हैं। बालगोबिन भगत के कितने बेटे थे? बालगोबिन भगत का सिर्फ एक ही बेटा था, यानी कि option number A is the right answer, एक। ठीक, कलम का जादूगर किसे कहा जाता है? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा गया है। ऑप्शन ए में है प्रेमचंद, बी में है रामवृक्ष बेनीपुरी, सी में है शिवपूजन सहाय, डी में है रामधारी सिंह दिनकर। तो कलम का जादूगर कहा जाता है रामवृक्ष बेनीपुरी जी को। Option number B is the right answer. सारा का सारा जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है ना मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसीलिए एक भी क्वेश्चन आप लोगों को छोड़ना नहीं है। ये तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको अभी कभी याद कर लीजिए। जो मतलब इन सब्जेक्टिव जो इन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में से आप लोगों को बता दे रही हूँ कि ये बहुत बार पूछा गया है, उसको अभी के अभी याद कर लीजिए। और बाकी जितना भी मैं करा रही हूँ उसको उस पर तो आप लोग को कमांड कर ही लेना है, लेकिन इसमें भी जो मैं आप लोगों को मोस्ट इंपॉर्टेंट बता दे रही हूँ वो आप लोगों के लिए समझिए तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। बाल गोविंद भगत पेशे से क्या है, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है बहुत बार, बताएं। ऑप्शन ए में है कवि, बी में है संत, सी में है फ़कीर और डी में है गृहस्थ। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, बालगोबिन भगत पेशे से गृहस्थ हैं। Option number D is the right answer. Balgovind Bhagat की उम्र थी, बालगोबिन भगत की उम्र थी साठ वर्ष, यानी कि option number B is the right answer. आगे बढ़ते हैं, बालगोबिन भगत कबीर को क्या मानते थे, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है बहुत बार। बालगोबिन भगत कबीर को जो है ना क्या मानते थे? ए में है भाग भगवान, बी में है कबीर, सी में है साहब और डी में है अमीर। आप लोग को पता होगा, ये भी एकदम हलवा क्वेश्चन है। सात का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा साहब। बालगोबिन भगत कबीर को साहब मानते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बालगोबिन भगत का बेटा कैसा था? ए में है सुस्त, बी में है बुद्धिमान, सी में है मोटा, डी में है दुबला पतला। ये भी आंसर, इसका भी आंसर आप लोग को पता होगा, option number A is the right answer, सुस्त। बालगोबिन भगत का बेटा जो है ना वो सुस्त था बहुत ज़्यादा। देखिए सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर आप लोग को याद होना चाहिए। मैं आप लोग को फिर से बोल रही हूँ कि एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ना है, सारा का सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आज के इस एक वीडियो में कंप्लीट हो जाने वाला है ना। तो जितना भी आज के इस वीडियो में कंप्लीट करा रही हूँ मैं अभी, ये सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर आप लोग का कमांड होना है, होना चाहिए, एकदम होना चाहिए ही चाहिए, क्योंकि इसके अलावा दूसरा कोई ऑब्जेक्टिव बन ही नहीं सकता है। जितना भी ऑब्जेक्टिव है इस एक वीडियो में मिल जाने वाला है आप लोगों को, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं कि बालगोबिन भगत किसे अपना आदर्श मानते थे? ए में है कबीर दास को, बी में है तुलसीदास को, सी में है रसखान को और डी में है सूरदास को। बालगोबिन भगत जो है ना आदर्श मानते थे किसको? हाँ, कबीर दास को मानते थे। Option number A is the right answer, nine का ए हो जाएगा। बालगोबिन भगत कबीर को साहब मानते थे ना, यानी कि कबीर को अपना आदर्श मानते थे। Option number A I hope लगाए होंगे आप लोग, बिल्कुल सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं, बालगोबिन भगत कबीर को साहब क्यों मानते थे? ऑप्शन ए में है बचपन के दोस्त थे, बी में है साथ पढ़े थे, सी में है कबीर के पुजारी थे और डी में है कबीर के आदर्शों पर चलते थे। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कबीर के आदर्शों पर चलते थे, इसीलिए बालगोबिन भगत कबीर को साहब मानते थे। ठीक है, बालगोबिन भगत की संगीत साधना का उत्कर्ष देखा गया। ए में है बेटी के जन्मदिन पर, बी में है बेटे के परदेश जाने पर, सी में है बेटी की शादी के दिन और डी में है बेटे के मृत्यु के दिन। तो बाल गोविंद भगत की संगीत की साधना का उत्कर्ष देखा गया था जब उनके बेटे की मृत्यु हो गई थी, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो गया बिल्कुल सही जवाब। आगे बढ़ते हैं, बालगोबिन भगत की पतोहू कैसी थी? ए में है पागल, बी में है रोगग्रस्त, सी में है सुशील और डी में है झगड़ालू। तो बालगोबिन भगत की पतोही पतोहू जो थी ना, पतोह, वो बहुत ही ज़्यादा सुशील थी, बहुत अच्छी थी, यानी कि option number C is the right answer. I hope आप लोग लगाए होंगे। आगे बढ़ते हैं, बेटी के बेटी के नहीं बेटे के मरने पर बालगोबिन भगत ए में है रोने लगे, बी में है हंसने लगे, सी में है गाने लगे और डी में है सर पीटने लगे। राइट आंसर आप लोग को पता होगा ऑप्शन नंबर सी, हाँ गाने लगे। वो अपना जो भी सामान रखते हैं गाने का, वो बालगोबिन भगत जैसे ही मतलब उनके बेटे की मृत्यु की खबर आई, उनका बेटा जो है ना सामने जो होता है ना, आप बोल सकते हैं मृत शरीर लेटा हुआ था, वहाँ वहीं पर जाकर बैठ गए बालगोबिन भगत और सभी को बोलने लगे कि अरे आत्मा परमात्मा से मिल गया है, ये तो रोने धोने का समय नहीं, ये तो उत्सव मनाने का समय है। और वो एकदम साधना में डूब कर बहुत ज़्यादा गाना गाए और सभी को बोल रहे थे कि तुम लोग खुशियाँ मनाओ क्योंकि आत्मा परमात्मा से मिल चुकी है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बेटी के मरने, बेटी नहीं बेटे के मरने के बाद पशुओं के पास जाकर बालगोबिन भगत क्या बोलते? पशुओं नहीं, पशुओं के पास जाकर बालगोबिन भगत क्या बोले? ए में है पशु नहीं, यहाँ पर रहेगा बहू, बहू के पास जाकर बालगोबिन भगत क्या बोले? ए में है उत्सव मनाने के लिए, बी में है खूब रोने के लिए, सी में है भाग जाने के लिए और डी में है सोने के लिए। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, उत्सव मनाने के लिए। बेटे के मरने के बाद बालगोबिन भगत अपने पतोह के पास जाकर बोलते हैं कि ये रोने धोने का समय नहीं, उत्सव मनाने का समय है, उत्सव मनाओ क्योंकि आत्मा परमात्मा से मिल गया। यानी कि option number A is the right answer. I hope आप लोग ए लगाए होंगे। यहाँ पर गलती से पशुओं लिखा गया है, हिंदी टाइपिंग में भी थोड़ी थोड़ी कहीं कहीं गलती हो जाती है, बट कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह कि बालगोबिन भगत हर वर्ष तीस कोस पैदल चलकर कहाँ जाते थे? ए में है गंगा स्नान, बी में है तीर्थाटन, सी में है साधु संगत में, डी में है व्यापार में। राइट आंसर आप लोग को दिख रहा है ऑप्शन नंबर ए, गंगा स्नान करने के लिए बालगोबिन भगत हर साल तीस कोस पैदल चलकर जाते थे। अच्छा देखिए, यहाँ से एक और क्वेश्चन बन सकता है कि बालगोबिन भगत हर वर्ष गंगा स्नान के लिए कितना कोस पैदल चलकर जाते थे? ऑप्शन में दिया रहेगा तीस वर्ष, और जिस भी ऑप्शन में दिखाई देगा उसको टिक कर देना है। ठीक है, तो यहाँ से दो क्वेश्चन बन सकता है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन कि बालगोबिन भगत अपने प्रेमी मंडली के साथ इतना आनंद विभोर हो जाते कि खंजड़ी बजाते बजाते डैश थे, यानी कि रो पड़ते थे, बी में है नाच उठते थे, सी में है बेसुध हो जाते थे और डी में है सो जाते थे। Right answer option number B हो जाएगा, नाच उठते थे। इतना खंजड़ी बजाते बजाते मग्न हो जाते थे ना कि वो नाच उठते थे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। बालगोबिन भगत के बेटे को मुखाग्नि किसने दी? ए में है स्वयं बाल बाल गोविंद भगत ने, बी में है उनके भतीजे ने, सी में है उनकी पतोहू ने और डी में है उनके दोस्त ने। Right answer option number C, उनकी पतोह जो है ना वो मुखाग्नि दी थी बालगोबिन भगत के बेटे की जब मृत्यु हो गई थी। तो आगे बढ़ते हैं, बालगोबिन भगत की प्रभातियाँ कब शुरू होती? ए में है कार्तिक माह में, बी में है फागुन माह में, सी में है चैत माह में और डी में है वैशाख माह में। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, कार्तिक माह में। आई होप आप लोग ए लगाए होंगे, जो कि बिल्कुल सही जवाब है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि गर्मियों में उनकी संज्ञा उमस भरी शाम को डैश कर देती। डैश की जगह पर क्या रहेगा, फटाफट बताएं मेरे आंसर बताने से पहले। ऑप्शन ए में है निर्मल, बी में है स्वच्छ, सी में है बोझिल और डी में है शीतल। राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस का ऑप्शन नंबर डी, शीतल कर देती थी। चलिए आगे बढ़ते हैं, बीस नंबर सवाल कि बालगोबिन भगत कितने कोस दूर पैदल चलकर गंगा स्नान करने जाते थे? लीजिए क्वेश्चन पूछ दिया है ना, तीस कोस दूर, यानी कि option number B is the right answer.
अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है चैप्टर नंबर फाइव का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। चलिए देख लेते हैं, टेंथ क्लास के non hindi के चैप्टर नंबर फाइव पर आ गए हम लोग। चलिए सबसे पहला प्रश्न है कि हुंडरू का जलप्रपात किस राज्य में है? ए में है झारखंड, बी में है बिहार, सी में है पश्चिम बंगाल और डी में है उड़ीसा। तो हुंडरू का जो जलप्रपात है वो झारखंड राज्य में है, यानी कि option number A is the right answer. एकदम हलवा क्वेश्चन, पहला ही क्वेश्चन इतना आसान है। चलिए आगे बढ़ते हैं, दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा प्रश्न है कि हुंडरू का जलप्रपात किस विधा की रचना है? हुंडरू का जलप्रपात नाम का चैप्टर है, ये क्या है? ए में है कहानी, बी में है कविता, सी में है रेखा चित्र और डी में है यात्रा वृत्तांत। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ये एक यात्रा वृत्तांत है। हुंडरू का जलप्रपात नाम का जो चैप्टर है ये एक यात्रा वृत्तांत है। आगे बढ़ते हैं, हुंडरू का जलप्रपात झारखंड राज्य के किस जिले में है? ए में है दुमका, बी में है लोहरदगा, सी में है छोटा नागपुर, डी में है रांची। तो हुंडरू का जलप्रपात जो है वो छोटा नागपुर जिले में है, यानी कि option number C is the right answer. I hope आप लोग सी लगाए होंगे, जो कि बिल्कुल सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल कि रांची हुंडरू का पानी निरंतर संघर्ष के साथ चट्टान पर गिरता हुआ मानो डैश की सृष्टि करता है। ए में है आग, बी में है सौंदर्य, सी में है इंद्रधनुष और डी में है बाढ़। चार का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इंद्रधनुष। I hope आप लोग सी लगाए होंगे, जो कि बिल्कुल सही जवाब है। लेखक इस पाठ में किस कारखाने के बारे में व्याख्या किए हैं? हुंडरू का जलप्रपात नाम का जो चैप्टर है उसमें लेखक किस कारखाने के बारे में व्याख्या किए हैं पता होगा आप लोगों को, वो है कोयला का कारखाना, यानी कि option number A is the right answer. आगे बढ़ते हैं, हुंडरू का जलप्रपात पाठ के लेखक हैं। ए में है रामवृक्ष बेनीपुरी, सी में है कामता प्रसाद सिंह काम, बी में है कामता प्रसाद सिंह काम, सी में है प्रेमचंद और डी में है Phanishwar Nath Renu. Right answer option number B हो जाएगा कामता प्रसाद सिंह काम जो है ना ये हुंडरू का जलप्रपात नाम के चैप्टर के लेखक है, रचनाकार है। छोटा नागपुर लेखक की दृष्टि में क्या है? छोटा नागपुर जो है ना लेखक की दृष्टि में एक स्वर्ग का टुकड़ा है। ये तो चैप्टर की शुरुआत में ही लिखा गया, एकदम स्टार्टिंग में ही लिखा गया है, छोटा नागपुर स्वर्ग का एक टुकड़ा है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। रांची से डैश मील दूर, यानी कि कितनी मील की दूरी पर स्थित है हुंडरू का जलप्रपात, बताएं। ऑप्शन ए में है बत्तीस, बी में है तीस, सी में है सत्ताईस और डी में है पच्चीस। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सत्ताईस मील दूर दूरी पर स्थित है हुंडरू का जलप्रपात। हुंडरू का जलप्रपात में किस किस संस्कृति का वर्णन है? ऑप्शन ए में है मुस्लिम संस्कृति, बी में है जैन संस्कृति, सी में है ईसाई संस्कृति और डी में है आदिवासी संस्कृति। सही जवाब बताएं फटाफट मेरे आंसर बताने से पहले। चलिए अब मैं आंसर बताती हूँ। नाइन का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा आदिवासी संस्कृति, यानी कि option number D is the right answer. Purulia road से हुंडरू की दूरी कितनी है? ए में है तीन मील, बी में है तेरह मील, सी में है एक सौ तेईस मील और डी में है तैंतीस मील। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, तेरह मील की दूरी पर है हुंडरू की दूरी मतलब पुरुलिया रोड से तेरह मील की दूरी पर है हुंडरू, ठीक है। रांची से पुरुलिया वाली सड़क मिलती है, ए में है चौदह मील की दूरी पर, बी में है तेरह मील, सी में है उन्नीस मील और डी में है सात मील। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, चौदह मील की दूरी पर है पुरुलिया सड़क, ठीक है, रांची से। हुंडरू का जलप्रपात डैश यानी कि कितना ऊंचा है बताना है। ए में है दो सौ तेईस फीट, बी में है दो सौ तैंतीस फीट, सी में है दो सौ तिरालीस फीट और डी में है दो सौ तिरपन फीट। ये तो एकदम हलवा क्वेश्चन है, आप लोगों को पता होगा। बारह का ऑप्शन नंबर सी, हाँ दो सौ तिरालीस फीट ऊंचा है हुंडरू का जलप्रपात। आगे बढ़ते हैं। हुंडरू का झरना पत्थर पर गिरने के बावजूद भी कितनी ऊंचाई तक उठता है? ए में है बीस फीट, बी में है पंद्रह फीट, सी में है दस फीट और डी में है पाँच फीट। राइट आंसर हो जाएगा तेरह का ऑप्शन नंबर ए, बीस फीट की ऊंचाई पर। हुंडरू का जो झरना का पानी है दो सौ तिरालीस फीट ऊंचाई है हुंडरू का झरना, उतना ऊंचाई से जब नीचे पानी गिरता है पत्थर पर तो टकराने के बाद से फिर वापस बीस फीट ऊंचा उठता है। अब अगला प्रश्न है कि हुंडरू के जलप्रपात के पास किसने बंगला बनवाया? ए में है जिला बोर्ड ने, बी में वहाँ के राजा ने, सी में है मुख्यमंत्री ने और डी में है प्रधानमंत्री ने। भाई इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, हाँ जिला बोर्ड ने। वहाँ के राजा ने भी नहीं बनवाया है, मुख्यमंत्री ने भी नहीं और प्रधानमंत्री तो बिल्कुल भी नहीं। ऑप्शन नंबर ए हो गया बिल्कुल सही जवाब। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन कि किंवदंती के अनुसार हुंडरू से कितनी मील की दूरी पर कुछ लोगों ने हुंडरू से भी कई गुना बड़े प्रपात को देखा है, बताएं। ऑप्शन ए में है दस, बी में है पंद्रह, सी में है पाँच और डी में है सात। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सात मील की दूरी पर हुंडरू से भी कई गुना बड़ा लोगों ने प्रपात देखा है, जलप्रपात। आगे बढ़ते हैं। स्वर्ण रेखा नदी के उद्गम स्थान से कितनी कितना मील दूर आगे आकर हुंडरू का झरना है? तो वो है पचास मील दूर आगे आकर हुंडरू का झरना है। Option number B is the right answer. आगे बढ़ते हैं फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्वर्ण रेखा नदी कहाँ गिरती है? ए में है हिंद महासागर में, बी में है अरब महासागर में, अबर अरब सागर में, सी में है बंगाल की खाड़ी में और डी में है गंगा नदी में। Right answer option number C, Bengal की खाड़ी में जाकर स्वर्ण रेखा नदी गिरती है। स्वर्ण रेखा एक क्या है? डैश की जगह क्या रहेगा? तो अभी तो देखिए यहाँ पर पूछा गया ना स्वर्ण रेखा नदी, यानी कि स्वर्ण रेखा क्या है? एक नदी है। तो यहाँ पर स्वर्ण रेखा एक डैश की जगह क्या रहेगा? नदी, यानी कि option number B is the right answer. ये तो एकदम हलवा क्वेश्चन था। आगे बढ़ते हैं। हुंडरू का जलप्रपात शीर्षक अध्याय में किसके प्रति विश्वास प्रकट किया गया है? ऑप्शन ए में है आदिवासी संस्कृति के प्रति, बी में है जंगली जानवरों के प्रति, सी में है लोगों की सादगी के प्रति और डी में है लोगों की करुणा के प्रति। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, आदिवासी संस्कृति के प्रति। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कि छोटा नागपुर के निवासी सादगी के अवतार और गरीबी की मूर्ति, यह पंक्ति किस पाठ की है? ये पंक्ति ली गई है हुंडरू के जलप्रपात नाम के पाठ से, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो गया बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दानी दान करता है तो गुमान करता है, पर युग युग से न जाने कितना पानी या पहाड़ दान कर चुका है, पर इसको कोई अभिमान नहीं है। यह पंक्ति किस पाठ से संबंधित है? ए में है दीनबंधु निराला, बी में है चिकित्सा का चक्कर, सी में है हुंडरू का जलप्रपात और डी में है ईदगाह। इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, हुंडरू का जलप्रपात। इसी चैप्टर में कहा गया है कि दानी दान करता है तो गुमान करता है, पर युग युग से न जाने कितना पानी या पहाड़ दान कर चुका है, पर इसको कोई अभिमान नहीं है। हुंडरू का जलप्रपात का जो झरना है पानी, वो कितना युग युग से वो कितना पानी दान कर चुका है, लेकिन इसको अपने आप पर अभिमान नहीं है। लेकिन जो दानी होता है वो दान करता है तो अपने आप पर गुमान करने लगता है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। अगर आप लोग किसी को कुछ दें तो अपने आप को जताए नहीं कि हाँ हम दिए हैं, दान किए हैं, ऐसा नहीं किया जाता है। अगर आप लोग को दान करना है तो दान कीजिए, अब अपने आप को दिखलाने की ज़रूरत क्या है। आगे बढ़ते हैं। स्वर्ण रेखा नदी रांची, धनबाद, सिंहभूम और बालासोर जिले से होकर कहाँ मिलती है, बताएं। ऑप्शन ए में है सागर, बी में है महासागर में, सी में है बंगाल की खाड़ी में और डी में है गुफा में। स्वर्ण रेखा नदी जो है ना वो जाकर मिलती है बंगाल की खाड़ी में। ये दोबारा क्वेश्चन पूछ दिया, अच्छा कोई दिक्कत नहीं, आगे बढ़ते हैं। अभ्रक और कोयला खदानों का वर्णन किस पाठ में किया गया है? हुंडरू का जलप्रपात, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो गया बिल्कुल सही जवाब। आगे बढ़ते हैं। साध्य की पवित्रता एवं महत्ता तभी है जब उसका साधन भी महान हो। महान मंजिल पर पहुंचने के लिए मार्ग भी महान होना चाहिए। यह किनकी उक्ति है? तो ये उक्ति है महात्मा गांधी की। Option number B is the right answer. आगे बढ़ते हैं। पच्चीस नंबर सवाल की लेखक को हुंडरू के जलप्रपात के वातावरण की सुंदरता ऐसा मालूम होता है मानो डैश के समीप पहुंच गए हो। डैश यानी कि खाली जगह पर क्या रहेगा बताएं। ऑप्शन ए में है देवलोक, बी में है भूलोक, सी में इंद्रलोक और डी में स्वर्गलोक। राइट आंसर हो जाएगा पच्चीस का ऑप्शन नंबर ए देवलोक, मानो वो देवलोक पहुंच गए हो। अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है चैप्टर नंबर सिक्स का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। चलिए फटाफट इसको भी देख लेते हैं। सबसे पहला प्रश्न है कि मेरी भव बाधा हरो राधा नागरी सोए, प्रस्तुत पंक्ति किस कविता से ली गई है? ए में है कबीर के दोहे, बी में है बिहारी के दोहे, सी में है खुशबू रचते हाथ और डी में है झांसी की रानी। Right answer option number B Bihari के दोहे। भाई चैप्टर नंबर सिक्स का नाम ही है बिहारी के दोहे, तो चैप्टर नंबर सिक्स का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ही ना कर रहे हैं तो उसी से सवाल उठाया जाएगा ना, तो इसीलिए option number B is the right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं। ये तो एकदम हलवा क्वेश्चन था। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। नल की अरु नल नीर की गति गति एक जैसी क्यों है? ए में है आदमी और जल जमीन से जुड़े हैं, बी में है नल से नीर निकलता है, सी में है दोनों ही नीचे से ऊपर उठते हैं और डी में है इनमें से कोई नहीं। तो नल नल की अरु नल नीर की गति एक जैसी क्यों है, बताए फटाफट राइट आंसर। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दोनों ही नीचे से होकर ऊपर उठते हैं।
आगे बढ़ते हैं, सच्चा व्यक्ति कौन है? ऑप्शन आपके स्क्रीन के ऊपर है। ए में है जो स्वार्थी हो, बी में है जिसका हृदय पवित्र हो, सी में है जो झूठा हो, डी में है जिसके मन में खोट हो। राइट आंसर दिख जा रहा है आप लोगों को, ये तो निगेटिव ही दिख रहा है, ये तो होगा नहीं। जो झूठा हो ये भी नहीं होगा, जिसके मन में खोट हो ये भी नहीं होगा, यानी कि जिसका हृदय पवित्र हो वही सच्चा मनुष्य है, वही सच्चा मानव है, यानी कि option number B is the right answer. चार नंबर सवाल है कि मनुष्य डैश के पालन से श्रेष्ठ बनता है। बताइए किसके पालन से मनुष्य श्रेष्ठ बनता है? आप लोग को पता है नम्रता, यानी कि option number A is the right answer. नम्रता के पालन से इंसान श्रेष्ठ बनता है, जितना ही नम्र इंसान रहेगा उतना ही श्रेष्ठ वो बनता चला जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव कि बतरस लालच लाल की मुरली धरी लुकाए काव्य पंक्ति है। ए में है कर्मवीर, बी में है पीपल, सी में है सुदामा चरित और डी में है बिहारी के दोहे। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी बिहारी के दोहे। बिहारी के दोहे में ही है ये पंक्ति, बतरस लालच लाल की मुरली धरी लुकाई। फटाफट आगे बढ़ते हैं। नाम से बड़ा क्या होता है? ए में है गुड़, बी में है, एक मिनट, बी में है अवगुण, सी में है दोनों और डी में इनमें से कोई नहीं। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए गुण। नाम से बड़ा गुण होता है, आपके अंदर जो क्वालिटी होती है वो होती है। अगला प्रश्न है किसके दोहे गागर में सागर के समान है? ए में है रहीम, बी में है कबीर, सी में है बिहारी और डी में है सूरदास। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बिहारी के जो दोहे हो ना वो गागर में सागर के समान होते हैं। ये चैप्टर मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, ऑल चैप्टर कंप्लीट करा चुकी हूँ। अगर चैप्टर पढ़े हैं तो सारे क्वेश्चन का आंसर आप लोग एकदम सही सही दे रहे होंगे। ठीक है, आठ नंबर सवाल देखते हैं। बिहारी किस काल के कवि है? ए में है वीरगाथा काल, बी में है आदि काल, सी में है रीति काल और डी में है मध्यकाल। सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, रीति काल के कवि हैं बिहारी। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहारी के दोहे शीर्षक कविता में किस तरह के दोहे शामिल है? ए में है भक्ति, बी में है प्रेम, सी में है नीतिपरक और डी में है सभी। तो आप लोगों को पता होगा इसका right answer option number D हो जाएगा सभी। बिहारी के दोहे नाम का जो शीर्षक कविता है आप लोगों के बुक में जो दिया गया है उसमें भक्ति भी है, प्रेम भी है और नीतिपरक भी है, यानी कि D, option number D is the right answer. ठीक है, दस नंबर सवाल कि मेरी भव बाधा हरो राधा नागरी सोए, तन की झाई परे श्यामु हरित दुती होए। इस दोहे में बिहारी किनके वैभव का गुणगान किए हैं? ए में है कृष्ण, बी में है राधा, सी में है राम और डी में है सीता। सही जवाब होगा option number B Radha, Radha का। हम्म ग्यारह नंबर सवाल कि किससे प्रेम के किसे प्रेम कवि के रूप में जाना जाता है? प्रेम कवि के रूप में सिर्फ एक ही को जाना जाता है, वो है Bihari. Option number A is the right answer. आगे बढ़ते हैं। बड़े न हूजय गुणन बिनु बिरद बड़ाई पाए, कहत धतुरे सो कनक गहनो गढ़ियो न जाए। काव्य पंक्ति है, किस कविता से ली गई है, किस काव्य से ली गई है बताना है। ऑप्शन ए में है कर्मवीर, बी में है पीपल, सी में सुदामा चरित और डी में है बिहारी के दोहे। Right answer option number D हो जाएगा, बिहारी के दोहे से ली गई है। भाई बिहारी के दोहे नाम का चैप्टर ही है तो उसी से क्वेश्चन उठाया गया है, यानी कि ये जो पंक्ति है बिहारी के दोहे नाम के चैप्टर से उठाया गया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। कुमति का अर्थ है, कुमति का अर्थ क्या होता है? कुमति का अर्थ बताना है, बताएं। ऑप्शन ए में है रोजगार, बी में है प्रसन्न, सी में है खराब बुद्धि और डी में है व्यर्थ। तो इसका सही आंसर आप लोगों को दिख रहा होगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। कुमति का अर्थ होता है खराब बुद्धि। Option number C is the right answer. Next question की तरफ बढ़ते हैं। सवाल नंबर फोर्टीन कि सुधि का अर्थ है। अब सुधि का अर्थ बताना है। सुधि का अर्थ होता है चेतना, यानी कि option number C is the right answer. फटाफट आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जपमाला छापे तिलक सरे न एको कामू, प्रस्तुत पंक्ति किस कविता से ली गई है? भाई ये ली गई है बिहारी के दोहे नाम के कविता से, मतलब बिहारी के दोहे से ली गई है, यानी कि option number D is the right answer. अब यहाँ से चैप्टर नंबर सेवन का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है, जिसका नाम है ठेस। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये, इससे ज़्यादातर क्वेश्चन उठाए जाते हैं आप लोग के एग्जाम में। तो चलिए इसका भी देख लेते हैं। सबसे पहला प्रश्न है कि सिरचन को लोग समझते थे, क्या समझते थे बताइए, ये बहुत बार पूछा गया है। ऑप्शन ए में है चटोर, बी में है बहादुर, सी में है गलत और डी में है नेता। तो सिरचन को लोग चटोर समझते थे। Option number A is the right answer. आगे बढ़ते हैं। ठेस कहानी के लेखक कौन है? ठेस नाम का जो चैप्टर है उसके उस कहानी के लेखक कौन है? ए में है अयोध्या सिंह, बी में है फणीश्वरनाथ रेणु, सी में है कामता प्रसाद सिंह और डी में है प्रेमचंद। राइट आंसर हो जाएगा दो का option number B Phanishwar Nath Renu ठेस कहानी के लेखक हैं। आगे बढ़ते हैं। ठेस कहानी से हमें क्या स्पष्टीकरण होता है? ठेस कहानी से हमें क्या स्पष्टीकरण होता है बताना है। ए में है श्रम के प्रति सम्मान की भावना, बी में है रिश्तों की गहराई और डी में है मनुष्य की पक्षधरता और डी में है सभी। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सभी, क्योंकि ठेस नाम का जो कहानी है ना, इस कहानी से हमें श्रम के प्रति सम्मान की भावना भी जगती है, रिश्तों की गहराई भी समझ में आती है और मनुष्य मनुष्यता की पक्षधरता भी इस कहानी में दिखाई देती है, यानी कि तीनों है। Option number D is the right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट। मोहर छाप वाली धोती का दाम सिरचन को कौन देने लगा? मोहर छाप वाली धोती का दाम सिरचन को मानू दीदी देने लगी। Option number C is the right answer. फटाफट आगे बढ़ते हैं। सिरचन को पान का बीड़ा किसने दिया बताएं मेरे आंसर बताने से पहले। सिरचन को पान का बीड़ा दिया था मानू दीदी ने। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। आगे बढ़ते हैं। फणीश्वरनाथ रेणु की कहानी है, बताएं फणीश्वरनाथ रेणु की लिखी हुई कहानी कौन है? ऑप्शन नंबर सी यानी कि ठेस, इसका भी सी हो गया। आगे बढ़ते हैं फटाफट, एक मिनट, हाँ, ठेस एक क्या है? डैश की जगह बताना है क्या है। ए में है कहानी, बी में है कविता, सी में रेखा चित्र और डी में है जीवनी। तो ठेस जो है ना ये एक कहानी है। Option number A is the right answer. एकदम हलवा हलवा क्वेश्चन है, आप लोग बता रहे होंगे मुझे पता है, एकदम सही सही। क्वेश्चन नंबर एट कि खेती बाड़ी के समय गांव के किसान किसकी गिनती नहीं करते थे? खेती बाड़ी के समय गाँव के किसान जो है ना वो सिरचन की गिनती नहीं करते थे, यानी कि option number A is the right answer. आगे बढ़ते हैं फटाफट। तुम्हारी भाभी नाखूनों से खोट कर तरकारी परोसती है, किसने कहा?
ऑप्शन ए में है मानू ने, बी में है सिरचन ने, सी में है बड़ी भाभी ने, डी में है अंकल ने। तो तुम्हारी भाभी नाखूनों से खोट कर तरकारी परोसती है, ये कहा था सिरचन ने। Option number B is the right answer. I hope आप लोग बी लगाए होंगे, जो कि बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सवाल नंबर दस कि ठेस शीर्षक कहानी में सिरचन क्या था? ए में है कामचोर, बी में है वकील, सी में है चिकित्सक और डी में है कलाकार। तो शीर्षक जो है ना वो कलाकार था, कामचोर नहीं बोलिएगा, कामचोर तो गांव वाले लोग बोलते हैं, लेकिन शीर्षक ये जो सिरचन था वो एक कलाकार था। आगे बढ़ते हैं, शीतल पाटी वगैरह बनाने का काम करता था। क्वेश्चन नंबर इलेवन है कि आज नेनू मठ रही थी तो तुम्हारी याद आई, किसने कहा? ए में है लेखक की दादी, बी में है मानू दीदी, सी में है मंझली भाभी और डी में है लेखक की माँ। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, लेखक की माँ बोली कि आज नेनू मठ रही थी तो तुम्हारी याद आई। अब अगला प्रश्न है कि ठेस कहानी में किस दिन चीख की पहली पाती में सात तारे सात तारे जगमगा उठे सात रंग के? ऑप्शन ए में पहले दिन, बी में दूसरे दिन, सी में तीसरे दिन और डी में चौथे दिन। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, दूसरे दिन ही चीख की पहली पाती में सात तारे जगमगा उठे थे। आगे बढ़ते हैं फटाफट। गांव के लोग सिरचन को क्या समझते थे? तो गांव के लोग जो है ना, आप लोग को पता होगा, सिरचन को बेकार ही नहीं बल्कि बेगार समझते थे। Option number B is the right answer. Next question कि पंचानंद चौधरी किस टोली के थे? ए में है वैश्य टोली, बी में है राजपूत टोली और सी में है ब्राह्मण टोली और डी में है कायस्थ टोली। सही जवाब होगा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का ऑप्शन नंबर सी, ब्राह्मण टोली। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सिरचन को बुलाने से पहले लेखक किससे किससे पूछ रहे थे? पंद्रह नंबर सवाल है, सिरचन को बुलाने से पहले लेखक किससे पूछ रहे थे? तो वो अपनी माँ से पूछ रहे थे। Option number D is the right answer. ठेस कहानी का नायक है। ए में है सिरचन, बी में है देवचंद, सी में है मदन, डी में है मोहन। नायक यानी कि मेन कैरेक्टर जो है ना ठेस कहानी का वो है सिरचन, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो गया बिल्कुल सही जवाब। दूसरे दिन किसकी पहली पंक्ति में सात तारे जगमगा उठे? तो दूसरे दिन जो है ना वो चीख की पहली पाती में, पहली पंक्ति में जो है ना सात तारे जगमगा उठे थे। आगे बढ़ते हैं। मंझली भाभी सिरचन के सिरचन के सूप में क्या फेंक कर चली गई? तो मंझली भाभी जो है ना वो बूंदिया फेंक कर चली गई थी सिरचन के सूप में। लो खा लो, ठूस लो। <laughs> ऐसे होता है ना, गुस्सा होता है आदमी तो फेंक कर चला जाता है कि लो ठूस लो, उसी तरह फेंक कर चली गई थी। आगे बढ़ते हैं। उन्नीस नंबर सवाल कि ठेस शीर्षक कहानी में माँ किस काम में लगी हुई थी? ए में है झाड़ू देने में, बी में धोने में, सी में चावल साफ करने में और डी में है व्यंजन बनाने में। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, व्यंजन बनाने में लगी हुई थी लेखक की माँ। ठीक है। मानो स्टेशन पर सिरचन को किस चीज़ का दाम दी? मानो स्टेशन पर सिरचन को किस चीज़ का दाम दी?
तो वो दी थी मोहर छाप वाली धोती का। Option number D, I hope आप लोग लगाए होंगे, जो कि बिल्कुल सही जवाब है। सिरचन स्टेशन पर मानू दीदी को क्या देता है? सिरचन स्टेशन पर जाकर मानू दीदी को क्या देता है? तो वो देता है शीतल पाटी, चीक, एक जुड़वा कोश, यानी कि option number D is the right answer. इसका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी, ये तीनों देता है, शीतल पाटी, चीक और एक कोश जुड़वा। I hope आप लोग डी लगाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट। मोहर छाप वाली धोती कितने रुपए में आता है? ए में है दस, बी में है आठ, सी में है पंद्रह और डी में बारह। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, आठ रुपये में मोहर छाप वाली धोती आता है। और ये पहले के ज़माने में बहुत ज़्यादा पैसा था, आठ रुपये। ठीक है। यह कहानी किसकी मन की विशिष्टताओं का मार्मिक वर्णन करती है? ठेस नाम का जो कहानी है किसकी मन की विशिष्टताओं का मार्मिक वर्णन करती है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक, कलाकार। कलाकार की मन की विशिष्टताओं का मार्मिक वर्णन करती है ठेस नाम का कहानी। इस कहानी में किस जगह की लोक संस्कृति का प्रभावी वर्णन है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option option number C, Mithila Mithilanchal. Mithilanchal जो है ना, इस जगह की लोक संस्कृति का प्रभावी वर्णन किया गया है। सिरचन ने किसको बेपानी कर दिया था? पच्चीस नंबर सवाल। ऑप्शन ए में है पंचानंद चौधरी के नौकर को, बी में है पंचानंद चौधरी के बड़े लड़के को, सी में है पंचानंद चौधरी के छोटे लड़के को और डी में है पंचानंद चौधरी के मुंशी को। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C, Panchanand Chaudhary के छोटे लड़के को जो है ना सिरचन ने बेपानी कर दिया था। पानी पानी होता है ना उस तरह। सिरचन को खखोरन के साथ क्या पसंद था? वैसे ये कहानी बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है, आप लोग इस कहानी को ज़रूर पढ़िएगा। अगर नहीं चैप्टर पढ़े तो ज़रूर पढ़िएगा, मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ। उसी चैनल के प्लेलिस्ट में चले जाइए, class 10th non Hindi के नाम से आप लोग को प्लेलिस्ट मिल जाएगा, आप लोग जाकर पढ़ सकते हैं। और हाँ, बीच में मैं आप लोग को याद दिला दूँ कि अगर आप लोग चैनल पर नए आए हुए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर ले, शेयर कर दे चारों तरफ अगर अभी तक शेयर नहीं किए हैं तो, और वीडियो को लाइक करना नहीं भूलना है, फटाफट लाइक भी कर दे लाइक नहीं किए हैं तो। तो देखिए छब्बीस नंबर सवाल जो है, सिरचन को खखोरन के साथ क्या पसंद था? इसका जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, चूड़ा। सिरचन को खखोरन के साथ चूड़ा पसंद था। ठीक है। ठेस कहानी गांव देहात में इसको शुद्ध भोजपुरी भाषा में कहा जाता है चिवड़ा। ठीक है, <laughs> चलिए आगे बढ़ते हैं। ठेस कहानी के पात्र हैं, ऑप्शन ए में है हामिद, बी में है सिरचन, सी में है बालगोबिन भगत और डी में है इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सिरचन। ठीक है। सिरचन ने चाची से क्या देने को कहा? ए में है गमकौआ तेल, गमकौआ जर्दा, सी में है गमकौआ पान और डी में इनमें से कोई नहीं। सही जवाब हो जाएगा अट्ठाईस नंबर सवाल का ऑप्शन नंबर बी, गम, गमकौआ जर्दा मांगता है सिरचन चाची से। ठेस कहानी है, ए में है आंचलिक, बी में है शहरी, सी में है विदेशी और डी में है आधुनिक। जो ठेस कहानी है ना, ये एक आंचलिक कहानी है। Option number A is the right answer. फटाफट आगे बढ़ते हैं। तीस नंबर सवाल कि मानू कौन थी? ए में है कहानी की नायिका, बी में है सिरचन की बेटी, सी में है लेखक की रिश्तेदार और डी में है लेखक की बहन। सही जवाब हो जाएगा तीस नंबर का ऑप्शन नंबर डी, लेखक की बहन रहती है मानू दीदी। ठीक है।
इकतीस नंबर सवाल है कि सिरचन को किस काम के लिए बुलाया जाता है? ए में है धान काटने के लिए, बी में है खाना बनाने के लिए, सी में है चीक बनाने के लिए और डी में है इनमें से कोई नहीं। आंसर आप लोगों को दिखाई दे रहा है, सही जवाब ऑप्शन नंबर सी चीक बनाने के लिए। Option number C is the right answer. बत्तीस नंबर सवाल, ठेस कहानी में कितने पात्र हैं? ए है तीन, बी में है चार, सी में है पाँच और डी में है एक। तो ठेस कहानी में जो है ना वो पात्र है पाँच, यानी कि option number C is the right answer. Thirty three number सवाल कि मिथिलांचल की लोक संस्कृति का प्रभावी वर्णन किस कहानी में है? ये तो अभी मैं आप लोगों को बताई ही। तैंतीस का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा ठेस। थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन है कि भज्जू महाजन की बेटी किस टोले की थी? ए में है ब्राह्मण टोला, बी में है महाजन टोला, सी में है राजपूत टोला और डी में है वैश्य टोला। सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी महाजन टोला, महाजन टोले की थी वो। पैंतीस नंबर सवाल कि कितने दिन पहले सिरचन को काम पर बुलाकर तैनात करवा दिया गया था? ए में है पाँच दिन, बी में है दस दिन, सी में एक सप्ताह और डी में है एक महीना। सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, एक सप्ताह पहले ही सिरचन को काम पर बुलाकर तैनात करवा दिया गया था। अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है चैप्टर नंबर एट। देखिए लिखा हुआ है ना इसका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। चलिए सबसे पहला प्रश्न देखिए आपके स्क्रीन के ऊपर आ चुका है। सबसे पहला प्रश्न है कि बच्चे की दुआ किस विधा की रचना है। चैप्टर नंबर एट का नाम क्या है? बच्चे की दुआ। बच्चे की दुआ नाम के चैप्टर का अब ये सारा क्वेश्चन आप लोगों को मिलेगा। तो ये जो है चैप्टर बच्चे की दुआ ये क्या है? ए में है कहानी, बी में है कविता, सी में है निबंध और डी में है डायरी। आप लोग को पता है इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा कविता। बच्चे की दुआ क्या है? ये एक कविता है जिसको उर्दू में कहा जाता है नज्म। ठीक है, कविता को उर्दू भाषा में क्या कहते हैं? देखिए यहाँ पर पूछ दिया है ना, कविता को उर्दू भाषा में क्या कहते हैं, तो अभी मैं बताई नज्म, यानी कि option number C is the right answer. चलिए फटाफट आगे बढ़ते हैं। तीन नंबर सवाल कि मेरे आ, मेरे अल्लाह बुराई से बचाना मुझको किसकी पंक्ति है? ऑप्शन ए में है दिनकर, बी में है शंकर शैलेंद्र, सी में है अरुण कमल और डी में है इकबाल, मोहम्मद इकबाल। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी मोहम्मद इकबाल की पंक्ति है, लाइन है मेरे अल्लाह बुराई से बचाना मुझको। बच्चे की दुआ शीर्षक कविता में दुआ कौन कर रहा है? ए में है बच्चे, बी में है कवि, सी में है देशवासी और डी में है देश के युवा। तो सही आंसर दिख रहा है आप लोगों को। चैप्टर का नाम ही है बच्चे की दुआ, कविता का नाम, यानी कि इसमें बच्चे दुआ कर रहे हैं। Option number A is the right answer. बच्चे ईश्वर से क्या मांग रहे हैं? ए में है उनसे उनके वतन की शान बढ़े, बी में है उनसे कोई अपराध ना हो, सी में है नेक राह पर चले और बुराई से बचे और डी में है सभी। देखिए तीनों ऑप्शन एकदम पॉजिटिव है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी में दे दे ही दिया है सभी, यानी कि option number D is the right answer. बच्चे जो है ना ईश्वर भगवान अल्लाह से मा, ये मांग रहे हैं कि उनसे उनके वतन की शान बढ़े, उनसे कोई अपराध ना हो, नेक राह पर चले और बुराई से बचे। Option number D I hope आप लोग लगाए होंगे, जो कि बिल्कुल सही जवाब है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि दर्दमंद और वंचित की हिफाजत का संकल्प किस कविता में है?
Right answer option number C हो जाएगा, बच्चे की दुआ। फटाफट आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सात कि बच्चे की दुआ शीर्षक कविता में किसे बेहतर बनाने की कामना मुखर हुई है? तो वो है संसार। संसार को बेहतर बनाने की कामना मुखर हुई है। बच्चे की दुआ के कवि कौन है? बच्चे की दुआ के कवि का नाम है Mohammad Iqbal. Option number D is your right answer. Iqbal की कविता है बच्चे की दुआ, दिखाई दे रहा होगा, हाँ, option number D is the right answer. इस तरह से मतलब दोनों उठा ली हूँ। इस तरह से भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि बच्चे की दुआ के बच्चे की दुआ नाम का जो कविता है इसके कवि कौन है, तो मोहम्मद इकबाल आप लोगों को ऑप्शन में दिया रहेगा। या फिर इस तरह से भी पूछ सकता है कि इकबाल की कविता कौन है, ऑप्शन में दिया रहेगा बच्चे की दुआ। दोनों देखना है ध्यान से, किसी तरह से भी क्वेश्चन घुमाकर पूछ सकता है। अब आगे देखिए, मेरे अल्लाह बुराई से बचाना मुझको, नेक जो राह हो उस राह पे डैश मुझको, खाली जगह पर क्या रहेगा बताना है। तो नेक जो राह हो उस राह पर चलाना मुझको, ऑप्शन नंबर ए हो गया बिल्कुल सही जवाब। ये तो एकदम हलवा क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं। बच्चे की दुआ कविता में कवि किन चीज़ों की राह, किन चीज़ों की चाह रख रहा है, बताएं। ये जो बच्चे की दुआ नाम का कविता है इसमें कवि किन चीज़ों की चाह रख रहा है, तो इसका सही आंसर पता है क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी, उपर्युक्त सभी, यानी कि दुनिया के अंधेरे को मिटा सके, हमारे दम से वतन की सुंदरता बढ़े, दर्दमंद और वंचितों की हिफाजत कर, करे कर सके, ये सब चीज़ों की चाह जो है ना इस कविता के जो कवि हैं वो रख रहे हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो गया बिल्कुल सही जवाब। फटाफट आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हो मेरे दम से यूं ही मेरे वतन की जीनत, जिस तरह फूलों से होती है चमन की जीनत, उपयुक्त पंक्ति में जीनत का अर्थ है, जीनत का क्या अर्थ होता है बताना है। Right answer option number B हो जाएगा, शोभा। जीनत का मतलब होता है शोभा। मेरे दम से वतन की जीनत बढ़े यानी कि शोभा बढ़े, यही जो कविता के कवि हैं वो चाह रख रहे हैं। ठीक है, बच्चे की दुआ डैश एक है, बताइए। ए में है प्रार्थना गीत, बी में है लोकगीत, सी में है भक्ति गीत और डी में है सामूहिक गीत। तो बच्चे की दुआ नाम का ये जो चैप्टर है कविता, ये एक प्रार्थना गीत है। Option number A is the right answer. चलिए, नेक का अर्थ होता है, ये तो एकदम हलवा क्वेश्चन, आप लोग आंख बंद करके बता सकते हैं कि नेक का अर्थ क्या होता है, अच्छा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो गया बिल्कुल सही जवाब। मेरे अल्लाह बुराई से बचाना मुझको, नेक जो राह हो उस राह पे चलाना मुझको, पंक्ति किस कविता की है? वो है बच्चे की दुआ। Option number D is the right answer. अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला प्रश्न कि हिमायत का अर्थ है, हिमायत का क्या मतलब होता है? तो हिमायत का अर्थ होता है भलाई, यानी कि option number A is the right answer. फटाफट आगे बढ़ते हैं। बच्चे की दुआ कविता से हमें क्या संदेश मिलता है? ऑप्शन ए में है नेकी के राह पर चलना, बी में है बुराई की राह पर चलना, सी में अपने अंदर ईर्ष्या रखना और डी में इनमें से कोई नहीं। पॉजिटिव आंसर आप लोग को दिख रहा होगा, नेकी की राह पर चलना, यानी कि सत्रह का ए आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। अब अगला प्रश्न कि लब का अर्थ होता है, ये तो एकदम हलवा क्वेश्चन है, ये हर कोई जानता है कि लब का अर्थ होता है होठ, यानी कि option number C is the right answer. I hope आप लोग सी लगाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। चमन का अर्थ है, चमन का अर्थ क्या होता है ये भी मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ, फुलवारी, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो गया बिल्कुल सही जवाब। तमन्ना का अर्थ होता है, ऑप्शन ए में है अभिलाषा, बी में है फुलवारी, सी में है होठ और डी में है शिक्षा। तो तमन्ना का अर्थ होता है अभिलाषा। Option number A is the right answer. अब यहाँ से जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है ये चैप्टर नंबर नाइन और टेन दोनों चैप्टर को मिलाकर है। चलिए देख लेते हैं फटाफट। सबसे पहला प्रश्न है कि पद्मा का संबंध है। ए में है बक्सर की लड़ाई से, बी में है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से, सी में है कलिंग युद्ध से और डी में है पलासी की लड़ाई से। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, कलिंग युद्ध से पद्मा का संबंध है। एकदम ये हलवा क्वेश्चन है, पहला ही एकदम आसान सवाल पूछा है। आगे बढ़ते हैं। दूसरा क्वेश्चन कि पद्मा कौन थी? ए में है कलिंग की महारानी, बी में है कलिंग की राजकुमारी, सी में है कलिंग की नर्तकी और डी में इनमें से कोई नहीं। जो है ना पद्मा वो थी कलिंग की राजकुमारी। Option number B is your right answer. Next question, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर तीन कि अशोक का शस्त्र त्याग किस विधा की रचना है? ये क्या है? ऑप्शन ए में निबंध, बी में एकांकी, सी में डायरी और डी में संस्मरण। तो ये जो अशोक का शस्त्र त्याग नाम का जो चैप्टर है ये एक एकांकी है। Option number B is your right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि अशोक का शस्त्र त्याग किन की रचना है, किसके द्वारा लिखा गया है? तो वो लिखा गया है वशिंधर श्रीवास्तव के द्वारा, यानी कि option number A is the right answer. क्या होगा? वंशीधर श्रीवास्तव। ठीक है। अशोक का शस्त्र त्याग शिक्षक एकांकी में कुल कितने मुख्य पात्र हैं? इस जो आप लोग के बुक में दिया गया है चैप्टर अशोक का शस्त्र त्याग, इसमें टोटल कितने पात्र हैं, मुख्य पात्र बताना है। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी दो। एक तो पद्मा रहती है और उसके बाद से एक अशोक रहता है। ठीक है। पद्मा किसका बदला लेना चाहती थी? तो पद्मा जो है ना वो अपने पिता का बदला लेना चाहती थी अशोक से। अस्त्र हथियार है, अस्त्र कैसा हथियार है बताइए। ऑप्शन ए में है फेंक कर चलाने वाला, बी में है घुमा कर चलाने वाला, सी में है आग लगाने वाला और डी में है इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, फेंक कर चलाने वाला हथियार होता है अस्त्र। ठीक है। पद्मा के ललकारने पर अशोक ने क्या किया? पद्मा के ललकारने पर भी अशोक जो है उससे युद्ध नहीं करता है और युद्ध करना छोड़ दिया। Option number C is the right answer. Ashok का, अशोक डैश का सम्राट था, कहाँ का सम्राट था बताना है। ऑप्शन ए में है वैशाली, बी में है कलिंग, सी में है मगध और डी में है बंगाल। बताए फटाफट। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मगध का सम्राट था अशोक। कलिंग का युद्ध कितने वर्षों से चल रहा था? चैप्टर की शुरुआत में ही लिखा गया है कि कलिंग का युद्ध जो है ना वो चार वर्षों से चल रहा है, यानी कि option number A is the right answer. I hope आप लोग ए लगाए होंगे, जो कि बिल्कुल सही जवाब है। अशोक का शस्त्र त्याग शीर्षक पाठ का मूल उद्देश्य क्या है, फटाफट बताएं मेरे आंसर बताने से पहले। ऑप्शन ए में है अहिंसा परमो धर्म, बी में है शांति का पक्षधर, सी में है दोनों और डी में है इनमें से कोई नहीं। ग्यारह नंबर सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी दोनों, अहिंसा परमो धर्म और शांति का पक्षधर, ये दोनों उद्देश्य है, मूल उद्देश्य है अशोक का शस्त्र त्याग नाम का चैप्टर लिखने का। ठीक है। कलिंग महाराज की कन्या कौन थी? कलिंग महाराज की कन्या थी पद्मा।
मैं स्त्री वध नहीं करूंगा, यह पंक्ति किसने कहा? ऑब्वियसली बात है कि अशोक ने कहा, ये तो डायरेक्ट दिख जा रहा है, अशोक ने कहा था, ठीक है। बौद्ध भिक्षु के सामने और अशोक उसके सभी सैनिक किस रंग के वस्त्र धारण किए हुए थे? तो बौद्ध भिक्षु के सामने अशोक और उनके सभी सैनिक जो है ना वो पीले रंग का वस्त्र धारण किए थे, पीले रंग का, ठीक है। अशोक किस के सामने तलवार नीचे फेंक दिया? तो अशोक जो है ना वो पद्मा के सामने नीचे तलवार फेंक देता है और बोलता है कि मैं स्त्री वध नहीं करूंगा, मतलब हमारे शास्त्र में ऐसा नहीं लिखा है कि स्त्रियों से युद्ध किया जाए, स्त्रियों पर हाथ उठाया जाए, इसीलिए मैं आपसे युद्ध नहीं करूंगा, और फेंक देता है तलवार। क्वेश्चन नंबर सोलह कि जिस सेना में जिस सेना ने आपके पति, भाई, बेटे और पति की हत्या की है वह आपके सामने खड़ा है, यह किसने कहा? ये कही रहती है पद्मा ने। Option number A is the right answer. बोलती है कि जिस सेना ने आपके पिता, भाई, बेटे और पति की हत्या की है वो आपके सामने खड़ा है, यही समय है लोहा लेने का। ये अपने जो स्त्रियों की सेना रहती है ना उसको उत्साहित करती है पद्मा। आगे बढ़ते हैं। अहिंसा के पक्ष में अपने कथा का मार्मिक विकास करता है कौन सा चैप्टर? तो चैप्टर नंबर ए यानी कि अशोक का शस्त्र त्याग। क्वेश्चन नंबर एटीन कि अशोक कलिंग की राजकुमारी पद्मा पर शस्त्र नहीं चलाता है क्योंकि वह, ऑप्शन ए में राजकुमारी थी, बी में महिला थी, सी में सैनिक थी, डी में इनमें से कोई नहीं, क्योंकि वह आप लोगों को पता है वह महिला थी, इसीलिए अशोक कलिंग की राजकुमारी पर शस्त्र नहीं चलाता है। कलिंग संबंधित है किससे? तो पद्मा से, ठीक है। सैनिकों को तलवार फेंकने का आदेश किसने दिया? ऑब्वियसली बात है अशोक देगा ना, अशोक का सैनिक है तो अशोक ही देगा आदेश कि अपने तलवार फेंक दो, तो option number D is the right answer. इक्कीस नंबर सवाल कि दिनकर जी के घर के बगल में एक डैश साहब थे, कौन साहब थे? तो वकील साहब थे, यानी कि इक्कीस का ए डायरेक्ट आंसर दिख जा रहा है आप लोगों को। चलिए, तुम्हारी निंदा वही करेगा जिसकी तुमने भलाई की है, यह पंक्ति किसकी है? ऑप्शन ए में है महात्मा गांधी की, सी में है दिनकर जी की, बी में है दिनकर जी की, सी में है ईश्वर चंद्र विद्यासागर की और डी में है निराला जी की। राइट आंसर हो जाएगा option number C, Ishwar Chandra Vidyasagar की पंक्ति है, तुम्हारी निंदा वही करेगा, तुम्हारी बुराई वही करेगा जिसकी तुमने कभी भलाई की हो। ये बिल्कुल सही बात है। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि ईर्ष्या की बड़ी बेटी का नाम क्या है? ए में है लोभ, बी में है मोह, सी में है निंदा और डी में है क्रोध। Right answer option number C दिख रहा है आप लोगों को। ईर्ष्या की बड़ी बेटी का नाम है निंदा, जिसके अंदर ईर्ष्या आती है सबसे पहले निंदा करना स्टार्ट करता है, बुराई करना। चिंता डैश समान होती है, चिंता चिता के समान होती है। Option number A is the right answer. Chapter पढ़ाई हूँ तो हर एक चीज़ मैं आप लोग को पढ़ा चुकी हूँ, ठीक है। अगर आप लोग चैप्टर पढ़ें सारे क्वेश्चन का आंसर I hope आप लोग एकदम सही सही दे रहे होंगे। चलिए पच्चीस नंबर प्रश्न है कि रामधारी सिंह दिनकर का जन्म हुआ था। ए में है बंगाल, बी में उत्तर प्रदेश, सी में है बिहार और डी में है दिल्ली। बताइए कहाँ पर रामधारी सिंह दिनकर रामधारी सिंह दिनकर का जन्म हुआ था? तो इसका सही आंसर मैं बता देती हूँ, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा बिहार। ठीक, ईर्ष्या का काम क्या है? ईर्ष्या का काम ही है जलाना, यानी कि option number A is the right answer. जो जिसके अंदर ईर्ष्या आ गई वो देख देख कर दूसरों की उन्नति देखकर बहुत ज़्यादा जलता है, जल जल कर सबसे पहले अपने आप को बर्बाद करता है, फिर सोचता है कि उसको कैसे बर्बाद करे जो उन्नति कर रहा है। ठीक है, ईर्ष्या का संबंध होता है किससे? तो ईर्ष्या का संबंध होता है अपने प्रतिद्वंदियों से। Option number D is the right answer. ईर्ष्या तू ना गई मेरे मन से पाठ की विधा है, क्या है ये? ईर्ष्या तू ना गई मेरे मन से ये जो चैप्टर है, ये पाठ है, ये क्या है? कहानी है कि निबंध है कि संस्मरण है कि एकांकी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा अट्ठाईस का ऑप्शन नंबर बी, ये एक निबंध है जो कि ईर्ष्या के ऊपर लिखा गया है। रामधारी सिंह दिनकर का निबंध है। ऑप्शन ए में है खेमा, बी में विक्रमशिला, सी में है ईर्ष्या तू ना गई मेरे मन से और डी में दीनबंधु निराला। राइट आंसर उनतीस का ऑप्शन नंबर सी दिखाई दे रहा है, ईर्ष्या तू ना गई मेरे मन से। ईर्ष्या तू ना गई मेरे मन से पाठ के लेखक कौन है? लो भाई, अभी तो यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया था, रामधारी सिंह दिनकर का निबंध है ईर्ष्या तू ना गई मेरे मन से, यानी कि ईर्ष्या तू ना गई मेरे मन से निबंध के यानी कि इस पाठ के राइटर कौन हो गए? रामधारी सिंह दिनकर। चलिए आगे बढ़ते हैं। मूल रूप से रामधारी सिंह दिनकर हैं, क्या है बताएं? डी यानी कि कवि है। मूल रूप से रामधारी सिंह दिनकर एक कवि है, लेकिन फिर भी वो निबंध लिखे हैं। ईर्ष्या का संबंध होता है, ईर्ष्या का संबंध होता है प्रतिद्वंद्विता से। ठीक है, किस लेखक ने अनोखा वरदान कहा है? किसे लेखक ने, सॉरी, किसे लेखक ने अनोखा वरदान कहा है? तो आप लोगों को पता है, राइट आंसर क्या होगा, दिख रहा है ऑप्शन नंबर सी, ईर्ष्या को। ईर्ष्या को जो है ना लेखक अनोखा वरदान कहे हैं कि ईर्ष्या क्या है, एक अनोखा वरदान है जिस जो हर किसी के पास, हर किसी के पास होता है, हर किसी को मिलता है। ठीक है, यार यह तो बाजार की मक्खियाँ है जो अकारण हमारे चारों ओर विनविनाया करती हैं। यार यह तो बाजार की मक्खियाँ हैं जो अकारण हमारे चारों ओर भिनभिनाया करती हैं, यह किसकी पंक्ति है बताएं? Right answer option number C, Nietzsche की ये पंक्ति है, नित्से ने कहा है। ठीक है, ईर्ष्या कौन करता है? ऑप्शन ए में है जो दूसरों का सुख नहीं देख सकता, जो दूसरों की हानि, जो दूसरों को हानि पहुंचाता है। सी में है सुख संतोष को अधूरा मानता है और डी में उपर्युक्त सभी। राइट आंसर पैंतीस नंबर सवाल का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ये तीनों क्वालिटी जिसमें होना वही ईर्ष्या करता है। ठीक है, लेकिन ईर्ष्या कभी भी ज़िंदगी में भी नहीं करनी चाहिए। अगर हाँ आप लोगों को, हर इंसान के अंदर तो ईर्ष्या होता है, लेकिन अगर आप लोग को ईर्ष्या करना है तो कंपटीशन की भावना से कीजिए। बहुत सारे लोग गलत तरीके का ईर्ष्या करने लगते हैं और फिर ईर्ष्या में आकर वो किसी का मर्डर भी कर देते हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। ईर्ष्या बहुत खतरनाक चीज़ होती है, तो ईर्ष्या से बचकर ही रहना चाहिए हर इंसान को। छत्तीस नंबर सवाल कि आदमी में जो गुण महान समझे जाते हैं उन्हीं के चलते लोग उससे जलते हैं, यह कथन किसका है, ये किसने कहा है? तो ये कथन है नित्से का। नित्से ने ही कहा है कि आदमी में, जिस इंसान में जो गुण महान होता है, जिसकी वजह से वो तरक्की करता है, उसी गुण के चलते लोग उससे जलते हैं।
अब अगला प्रश्न है कि रामधारी सिंह दिनकर के किस निबंध में जीवन के रोजमर्रा के व्यवहारों पर टिप्पणी किया गया है? तो वो है ईर्ष्या तू ना गई मेरे मन से, ईर्ष्या तू ना गई मेरे मन से, इस चैप्टर में ही जीवन के रोजमर्रा के व्यवहारों का टिप्पणी किया गया है। आगे बढ़ते हैं। तनाव को कम करने में व्यक्ति की अपनी डैश खास योगदान देती है, डैश के जगह क्या रहेगा बताएं फटाफट यहाँ पर। सही आंसर 38 नंबर सवाल का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा अंतरात्मा। तनाव को कम करने के लिए व्यक्ति की अपनी अंतरात्मा ही खास योगदान देती है। आगे बढ़ते हैं। वकील साहब के घर के बगल में कौन रहता है? वकील साहब के घर के बगल में जो है ना वो एक बीमा एजेंट रहता है। Option number C is the right answer, जो कि बीमा एजेंट है और बीमा करवाता है लोगों की। प्रतिद्वंदिता का अर्थ है, प्रतिद्वंद्वी का अर्थ क्या होता है बताना है। ऑप्शन ए में है गिरावट, बी में है मुकाबला करना, सी में प्रतियोगिता, डी में है फैलाव। राइट आंसर 40 नंबर सवाल का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा मुकाबला करना। अब यहाँ से आप लोगों का फिर से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है और ये जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है वो चैप्टर नंबर 11 और 12 दोनों को मिलाकर है। देखते हैं, सबसे पहला प्रश्न है कि कबीर के पद शीर्षक पाठ किस विधा की रचना है? कबीर के पद नाम का जो चैप्टर है ये क्या है? ऑप्शन ए में है पद, बी में है गद, सी में है दोहा और डी में है छंद। आंसर आप लोग को दिखाई दे रहा है वन का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा पद। कबीर के पद क्या है? ये एक पद है, नाम में ही छुपा है कबीर के पद, यानी कि पद है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। कबीर के अनुसार व्यक्ति किस कारण सत्य की पहचान नहीं कर पाता है? ऑप्शन ए में है अपनी अज्ञानता से, बी में है मानसिक दुर्बलता से, सी में है दोनों और डी में है इनमें से कोई नहीं। कबीर के अनुसार व्यक्ति जो है ना दोनों, यानी कि अपनी अज्ञानता से और मानसिक दुर्बलता से, दोनों से ही सत्य की पहचान नहीं कर पाता है। या तो उसके अंदर ज्ञान नहीं है जिसकी वजह से वो सत्य की पहचान नहीं कर पाता है, या फिर उसका जो है मानसिक दुर्बलता है, उसका माइंड उतना काम नहीं कर रहा है जिसकी वजह से वो सत्य की पहचान नहीं कर पाता है, यानी कि दोनों कारण हो सकता है। आगे बढ़ते हैं फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कबीर किस काल के कवि हैं? ए में है भक्ति काल, बी में है रीति काल, सी में वीर गाथा काल और डी में है इनमें से कोई नहीं। सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, भक्ति काल के कवि हैं कबीरदास। मोको कहाँ ढूंढे बंदे मैं तो तेरे पास में प्रस्तुत पंक्ति ली गई है। ऑप्शन ए में है बिहारी के दोहे, बी में है रहीम के दोहे, सी में है झांसी की रानी और डी में है कबीर के पद। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कबीर के पद से लिया गया है ये पंक्ति। चलिए फटाफट आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर पाँच कि कबीर दास किस धारा के कवि है? ए में है सगुण धारा, बी में है निर्गुण धारा और सी में है रीतिमुक्त धारा और डी में इनमें से कोई नहीं। तो कबीर दास जो है ना वो निर्गुण धारा के कवि है। Option number B is the right answer. फटाफट आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कि कबीर के अनुसार सच्ची भक्ति क्या है? तो वो है मानव सेवा। मानव सेवा करना ही सच्ची भक्ति है, ये कबीर दास के अनुसार। ठीक है। सात नंबर सवाल, मैं कहता हूँ आखन देखी तू कहता कागद की लेखी पंक्ति ली गई है, बताएं किससे ली गई है? सात का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कबीर के पद से लिया गया है। मोको का अर्थ होता है मोको का अर्थ क्या होता है बताना है। तो मोको का अर्थ होता है मुझको। मोको कहाँ ढूंढे बंदे, यानी कि मुझको कहाँ ढूंढे बंदे, मैं तो तेरे पास में, ठीक है। कबीर कैसे संत थे? ए में है सगुणवादी, बी में है निर्गुणवादी, सी में है दोनों और डी में इनमें से कोई नहीं। अभी आप लोग बताएं आंसर। नाइन का ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? कबीर जो है ना वो निर्गुणवादी संत थे। Option number B is the right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। मुकुल शब्द किसके लिए प्रयोग किया गया है? मुकुल नहीं, मोको, मोको, यहाँ पर मोको लिखा जाना चाहिए। मोको शब्द किसके लिए प्रयोग किया गया है? तो आप लोग जानते हैं मोको शब्द जो है ना वो ईश्वर के लिए प्रयोग किया गया है कि मोको कहाँ ढूंढे बंदे, मैं तो तेरे पास में, यानी कि ईश्वर खुद बोल रहे हैं कि हमको कहाँ ढूंढ रहे हो बंदे, मैं कहीं दूसरे जगह नहीं हूँ, मैं तुम्हारे पास हूँ, तुम्हारे हृदय के अंदर हूँ। सच्चे मन से, सच्ची भावना से अगर तुम मुझको ढूंढे ढूंढोगे तो मैं तुम्हारे अंदर ही मिलूंगा, यानी कि option number C is the right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं। कागज का अर्थ होता है, कागज आप लोग जानते हैं ग्यारह का ऑप्शन नंबर डी। किन कविताओं में सच से सीधे साक्षात्कार अर्थात आखिन देखी की प्रस्तावना है? आप लोग को पता है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा कबीर। चलिए फटाफट आगे बढ़ते हैं। विक्रमशिला विश्वविद्यालय किस राज्य में है? ए में है बिहार, बी में है पश्चिम बंगाल, सी में है उत्तर प्रदेश और डी में है कश्मीर। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर तेरह का ए, हाँ बिहार। बिहार में है विक्रमशिला विश्वविद्यालय। विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की? ए में है आर्यभट्ट ने, बी में है अतीश दीपंकर ने, सी में है धर्मपाल ने और डी में है विक्रमादित्य ने। राइट आंसर होगा चौदह नंबर सवाल का ऑप्शन नंबर सी धर्मपाल ने। पालवंश के राजा थे धर्मपाल जी, उन्हीं के शासनकाल में हुआ था विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना। विक्रमशिला में अध्यापन का माध्यम है, माध्यम कौन सी भाषा है? डैश की जगह बताइए क्या रहेगा। ऑप्शन ए में संस्कृत, बी में है पाली, सी में है प्राकृतिक और डी में है भोजपुरी। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए संस्कृत भाषा। विक्रमशिला में अध्यापन यानी कि पढ़ाया जाता था, टीचिंग कराया जाता था संस्कृत भाषा में, तो यहाँ पर क्या रहेगा? संस्कृत रहेगा, ठीक है। तंत्र विद्या संबंधित है किससे? तो ऑप्शन ए में है भूतों से, बी में है प्रेतों से, सी में है तंत्र मंत्र से और डी में है सभी। आंसर आप लोग को दिख रहा होगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। तंत्र मंत्र भूत प्रेत सभी से, मतलब जो तंत्र मंत्र भूत प्रेत होता है ना इसी से संबंधित होता है तंत्र विधा, यानी कि option number D is the right answer. आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है प्रश्न नंबर सत्रह कि विक्रमशिला में नवागत विद्यार्थियों को कुछ समय के लिए किस वर्ग में रहना पड़ता था? तो भिक्षु वर्ग में रखा रखा जाता था, भिक्षु वर्ग में रहना पड़ता था, यानी कि option number B is the right answer. आगे बढ़ते हैं फटाफट। अट्ठारह नंबर सवाल कि विक्रमशिला विश्वविद्यालय का सर्वनाश किसने किया? ए में है सिकंदर ने, बी में है तुर्की आक्रमणकारी लुटेरों ने, सी में है बाबर ने और डी में है अंग्रेजों ने। राइट आंसर हो जाएगा अट्ठारह का ऑप्शन नंबर बी तुर्की आक्रमणकारी लुटेरों ने।
उन्नीस नंबर सवाल कि विक्रमशिला का अतीत और वर्तमान कौन सुना रहा है? तो विक्रमशिला का अतीत और वर्तमान कौन सुना रहा है आप लोग जानते हैं, स्वयं विक्रमशिला ही सुना रहा है कि मैं हूँ विक्रमशिला, ठीक है, यानी कि option number C is the right answer. आगे बढ़ते हैं फटाफट। बीस नंबर सवाल कि लामा संप्रदाय की शुरुआत किसने की? लामा संप्रदाय की शुरुआत किसने की? तो वो थे Atish Dipankar. Option number C is the right answer. अगला प्रश्न है कि विक्रमशिला विश्वविद्यालय के प्रथम आचार्य कुलपति थे, कौन थे प्रथम आचार्य कुलपति? तो वो थे, मैं अभी ये आप लोगों को पढ़ा चुकी हूँ, बता चुकी हूँ हर एक चीज़, तो आप लोगों को पता होगा प्रथम आचार्य कुलपति कौन थे? हरिभद्र। हाँ, option number B is the right answer. आगे बढ़ते हैं फटाफट। डैश है, खाली स्थान है, यहाँ पर बताना है क्या भरा जाएगा। डैश विधा के क्षेत्र में आर्यभट्ट विश्व प्रसिद्ध है, कौन से विधा के क्षेत्र में? तो वो है खगोल विधा के क्षेत्र में। Option number A is your right answer. I hope आप लोग ए लगाए होंगे। चलिए तेईस नंबर सवाल कि विक्रमशिला पाठ की विधा है। विक्रमशिला क्या है? निबंध है कि आत्मकथा है कि कहानी है कि संस्मरण है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए निबंध है, जो कि विक्रमशिला के ऊपर लिखा गया है। विक्रमशिला में कितने महाविद्यालय थे? तो विक्रमशिला में छः महाविद्यालय थे, सिक्स। तो option number B is the right answer. Vikramshila की स्थापना कब हुई थी? तो विक्रमशिला की स्थापना हुई थी आठवीं सदी में। Option number B is the right answer. Vikramshila कहाँ अवस्थित है? तो विक्रमशिला अवस्थित है अंतीचक में। Option number B is the right answer. ये सभी मैं आप लोगों को ये सारा चीज़ पढ़ा चुकी हूँ, अगर पढ़े हैं तो आप लोग फटाफट आंसर दीजिए। विक्रमशिला में कितने अध्यापक रहते थे? तो विक्रमशिला में एक हज़ार अध्यापक यानी कि टीचर थे, टीचर रहते थे। और विक्रमशिला में पुरातात्विक खनन के दौरान भूमि स्पर्श मुद्रा में किसकी प्रतिमा प्राप्त हुई? तो प्रतिमा प्राप्त हुई थी हाँ भगवान बुद्ध की। Option number C is the right answer. भगवान बुद्ध की प्रतिमा प्राप्त हुई खनन के दौरान। उनतीस नंबर सवाल कि विक्रमशिला का आविर्भाव किस राजवंश के काल में हुआ? ऑप्शन ए में है मौर्य वंश, बी में है गुप्त वंश, सी में है मुगल वंश और डी में है पाल वंश। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, पाल वंश के राजा थे धर्मपाल। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। विक्रमशिला विश्वविद्यालय का सर्वनाश कब हुआ? विक्रमशिला विश्वविद्यालय का सर्वनाश हुआ था तेरहवीं सदी में, यानी कि option number A is the right answer. आगे बढ़ते हैं फटाफट। पुरातात्विक खनन में कितने फीट की भूमि स्पष्ट स्पर्श लिखा गया है, स्पर्श रहेगा, यहाँ पर क्या रहेगा? स्पर्श। स्पर्श मुद्रा में भगवान बुद्ध की प्रतिमा प्राप्त हुई है, कितनी फीट की बताना है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, साढ़े चार फीट। आगे बढ़ते हैं। दसवीं ग्यारहवीं सदी तक पूर्वी एशिया का एक उत्कृष्ट शिक्षा केंद्र बना बन चुका था, कौन? तो वो है विक्रमशिला विश्वविद्यालय, बत्तीस का डी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। विक्रमशिला में कितने विद्यार्थी थे? अब विद्यार्थियों की संख्या बताना है, तो तैंतीस का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, दस हजार विद्यार्थी यानी कि स्टूडेंट थे उस विक्रमशिला विश्वविद्यालय में। चौंतीस नंबर सवाल कि विक्रमशिला के पतन का वर्णन है, बताइए कौन से ग्रंथ में विक्रमशिला के पतन का वर्णन है? तो वो है धर्मस्वामी नामक ग्रंथ में। आगे बढ़ते हैं, विक्रमशिला से कितना फीट ऊंचा इमारत के रूप में प्रधान चैत्य प्राप्त हुआ है? ए में है 500 फीट, बी में है 73 फीट, सी में है 41 फीट और डी में है 4.5 फीट। राइट आंसर हो जाएगा 35 नंबर सवाल का ऑप्शन नंबर ए 50 फीट की। अब देखिए यहाँ से जो आप लोगों के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है ना, ये चैप्टर नंबर थर्टीन तेरह से लेकर ट्वेल्व तक तो कर चुके, अब तेरह से लेकर तेईस चैप्टर टोटल आप लोग के non hindi के बुक में, टेंथ क्लास के non hindi के बुक में टोटल चैप्टर कितना है तेईस। तो तेरह से लेकर टोटल चैप्टर तेईस के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को अब एक ही में मिक्स कर दिया गया है। चलिए अब इसको हम लोग देख रहे हैं। अभी तक तो हम लोग अलग अलग कर रहे थे, चैप्टर वन का अलग था, टू का अलग था, थ्री का अलग था। अब तेरह टू तेईस मतलब पूरा चैप्टर को मिक्स कर दिया गया, एक ही में मर्ज कर दिया गया है सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को। तो इसको देख लेते हैं। ऑब्जेक्टिव प्रश्नों की रफ्तार चल रही है बहुत तेज़, तो आप लोग जल्दी से इस ट्रेन को पकड़ लीजिए और इस ट्रेन को आप लोग बार बार पकड़ने की कोशिश करें, बार बार रिवाइज करें। जितना ही ज़्यादा आप लोग रिवाइज करेंगे उतना ही आप लोग के माइंड में ये फिक्स होते चला जाएगा और Board Exam में आप एक भी क्वेश्चन छोड़ कर नहीं आएंगे, सारे क्वेश्चन को आप लोग एकदम सही सही बना कर आएंगे। इसीलिए जल्दी से इस रफ्तार को आप लोग को पकड़ना है। इस ट्रेन की जो रफ्तार चल रही है ना बहुत स्पीड से चल रही है, तो आप लोग इस ट्रेन को जल्दी पकड़ लो और इस वन शॉट की वीडियो को आप लोग को बार बार, मतलब इस ट्रेन को बार बार पकड़ना है और बार बार रिवीजन करना है, ताकि आप लोग Board Exam में सारा क्वेश्चन एकदम सही सही बना कर आए, आप लोगों के माइंड में सारा कॉन्टेंट इकट्ठा रहे। देखते हैं, देखिए पहला प्रश्न है कि सत्य का प्रयोग किसकी कृति है? ए में है राम मोहन राय, बी में है महात्मा गांधी, सी में है ज्योति बाला फूले और डी में है आचार्य विनोबा भावे। राइट आंसर हो जाएगा इसका option number B Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi की कृति है सत्य का प्रयोग। फटाफट आगे बढ़ते हैं, बहुत तेज रफ्तार चल रही है, इसीलिए जितना जल्दी हो सके आप लोग जुड़ जाएं और हाँ वीडियो को शेयर भी कर दें ताकि सभी लोग इस ट्रेन की रफ्तार में, इस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की जो रफ्तार चल रही है इसमें जुड़ जाएं और सभी लोगों का भला हो। उसके बाद से वीडियो को लाइक नहीं किए तो फटाफट लाइक कर दें, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और जितना चाहे हो सके उतना ज़्यादा शेयर कीजिए, ठीक है, ताकि सभी लोग इस रफ्तार में जुड़ सके। फटाफट आगे बढ़ते हैं। दूसरा सवाल है कि संजू को डायरी लिखने की प्रेरणा किससे मिली? ऑप्शन ए में है महात्मा गांधी से, बी में है टैगोर से, सी में प्रधानाध्यापक से, डी में है पिताजी से। राइट आंसर हो जाएगा option number A Mahatma Gandhi से संजू को डायरी लिखने की प्रेरणा मिली थी। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री है कि चार जनवरी उन्नीस सौ संतानवे को संजू ने डायरी में किसके बारे में बताया? ए में है पठ जापानी लड़की तोतोजान, बी में है पठानी लड़की के बारे में, सी में है दोनों और डी में इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए जापानी लड़की तोतोजान के बारे में बताई रहती है चार जनवरी उन्नीस सौ संतानवे को संजू अपनी डायरी में। ठीक है, संजू किस कक्षा में पढ़ती है? तो संजू जो है ना वो आठवीं कक्षा में पढ़ती है। Option number C is the right answer. दीदी की डायरी पाठ की विधा है। दीदी की डायरी नाम का चैप्टर है, ये क्या है? निबंध है कि कहानी है कि आत्मकथा है कि डायरी है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ये एक डायरी है, दीदी की डायरी। तो डायरी है, नाम से ही क्लियर है। रोज नामचा का क्या अर्थ है? रोज नामचा का अर्थ होता है रोज किए जाने वाले क्रियाकलाप। Option number C is the right answer. I hope आप लोग सी लगाए होंगे, जो कि बिल्कुल सही जवाब है। सात नंबर सवाल, किताबें पढ़ने का शौक है, किसे है किताबें पढ़ने का शौक? तो वो है संजू को, यानी कि option number C is the right answer.
आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट प्रश्न है कि बिटिया आज स्कूल ना जाओ, सामने की चीज़ है, किसने कहा? तो ये कही थी दादी माँ ने। Option number B is the right answer. Sanju picnic मनाने गई। ऑप्शन ए में है चार जनवरी उन्नीस सौ संतानवे को, बी में है तीन जनवरी उन्नीस सौ संतानवे को, सी में है पाँच जनवरी उन्नीस सौ संतानवे और डी में है आठ जनवरी उन्नीस सौ संतानवे। राइट आंसर हो जाएगा नाइन का ऑप्शन नंबर बी, तीन जनवरी उन्नीस सौ संतानवे को संजू जो है वो पिकनिक मनाने गई थी। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न नंबर दस कि संजू ने डायरी लिखने की बात किससे बताई? तो संजू जो है वो डायरी लिखने की बात बताई रहती है दादी से, अपनी दादी से। संजू के किस सहेली की शादी बचपन में ही कर दी गई? तो वो थी Neelu. Option number D is the right answer. Neelu की शादी बचपन में ही कर दी गई थी। संजू डैश वर्ष की है, कितने वर्ष की है? तो संजू जो है ना वो आठ वर्ष की है। Option number C is the right answer. Sanju कैसी लड़की है? नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संजू कैसी लड़की है? तो संजू एकदम आप बोल सकते हैं भोली सी हंसमुख है, यानी कि तेरह का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा हंसमुख, चंचल टाइप की, जो कि कॉमिक्स वगैरह पढ़ती है और हंसती हंसाती है। संजू को क्या पढ़ने का शौक था? तो संजू को देखिए मैं आप लोग को बताइए ना, कहानी, कविता, कॉमिक्स वगैरह पढ़ने का शौक था, यानी कि option number D is the right answer. ये सभी चीज़ें। संजू को उपहार में क्या मिलता है? संजू को उपहार में ज़्यादातर उसको सभी लोग क्या देते हैं? किताबें ही देते हैं, क्योंकि इसको किताबें, कॉमिक्स वगैरह, कहानी पढ़ने का बहुत ज़्यादा शौक था, इसीलिए सभी लोग इसको इस फर्स्ट आए अपने क्लास में या फिर इसका जन्मदिन हो, इसको किताब ही मिलता था गिफ्ट में। तो तो जान किसकी कहानी है? तो तो जान किसकी कहानी है बताएं। ए में भारतीय लड़की, बी में जापानी लड़की, सी में नेपाली लड़की और डी में ब्रिटिश लड़की। फटाफट बताएं मेरे आंसर बताने से पहले। अब चलिए मैं आप लोगों को आंसर बता रही हूँ। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जापानी लड़की की कहानी है तो तो जान। स्कूल में संजू किस चीज़ की तलाश में रहती है? स्कूल में संजू चटपटी पुस्तक की तलाश में रहती है कि कहीं से भी कोई चटपटी पुस्तक मिल जाए। निर्झर के पास खड़ा पीपल सुनता रहता कलकल छलछल, यह पंक्ति किसके द्वारा रचित है? ऑप्शन ए में है गोपाल सिंह नेपाली, बी में रामधारी सिंह दिनकर, डी में सी में है नरोत्तम दास और डी में सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। राइट आंसर सही जवाब होगा option number A, Gopal Singh Nepali की पंक्ति है। निर्झर के पास खड़ा पीपल सुनता रहता कलकल छलछल। गोपाल सिंह नेपाली की कविता है, कौन सा कविता है गोपाल सिंह नेपाली का? डायरेक्ट दिख जा रहा है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि पीपल। पीपल पाठ की विधा है, ये क्या है? निबंध है कि कविता है कि कहानी है कि संस्मरण है? तो पीपल जो है ना ये एक कविता है। Option number B is your right answer. आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर इक्कीस कि कवि के अनुसार पीपल के पत्ते का आकार कैसा है? कवि के अनुसार पीपल के पत्ते का आकार है गोल गोल, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हो गया बिल्कुल सही जवाब। पीपल कविता में किस भाव की व्यंजना हुई है? तो पीपल कविता में आ, जंगल के प्राकृतिक सौंदर्य का आप बोल सकते हैं व्यंजना हुई थी, यहाँ पर ए रहेगा, ए रहेगा, इस लिखा गया है। तो पीपल कविता में जंगल के प्राकृतिक सौंदर्य, जो प्राकृतिक चीज़ें होती है उसकी व्यंजना की गई है, व्याख्या की गई है इस कविता में। आगे बढ़ते हैं, पीपल हिंदी साहित्य के किस काल के किस काल की कविता है? पीपल हिंदी साहित्य की किस काल की कविता है? तो वो है छायावादी काल। Option number D is the right answer, छायावाद हो जाएगा। कौन सी पक्षी रात को रो रो कर बताती है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए चकोर। बुलबुल किस ऋतु में गाती है? तो बुलबुल जो है वो वर्षा ऋतु में गाती है। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही जवाब ऑप्शन क्वेश्चन नंबर पच्चीस का। I hope आप लोग डी लगाए होंगे। आगे बढ़ते हैं। जंगल की शोभा कौन बढ़ाते हैं? ऑप्शन देखते हैं फटाफट। चिड़ियों का कलराव, बी में है मोर का नाचना, सी में हंस की क्रीड़ा और डी में है उपर्युक्त सभी। Right answer option number D आप लोग को दिख ही रहा, उपर्युक्त सभी। पीपल का पेड़ मानव सभ्यता के लिए ए में है उपयोगी है, बी में अति उपयोगी है, सी में है अनुपयोगी है और डी में इनमें से कोई नहीं। सही जवाब होगा इसका ऑप्शन नंबर बी अति उपयोगी है पीपल का पेड़। सभी मतलब मानव सभ्यता के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है पीपल का पेड़। सत्ताईस का ऑप्शन नंबर बी हो गया। आगे बढ़ते हैं अट्ठाईस नंबर सवाल की भारतीय संस्कृति में पीपल वृक्ष का स्थान कैसा है? तो पीपल वृक्ष का स्थान है पूजनीय, पूजा जाता है, ठीक है। छायावादी कविता की उल्लेखनीय विशेषता है, राइट आंसर हो जाएगा उनतीस का ऑप्शन नंबर ए प्राकृतिक चित्रण। छायावादी कविता की उल्लेखनीय विशेषता है प्राकृतिक चित्रण, यानी कि प्रकृति को अच्छे तरीके से दिखाया गया हो, चित्रण किया गया हो। तीस नंबर सवाल कि पीपल कविता के रचयिता कौन है? ए में है मोहम्मद इकबाल, बी में है दिनकर, सी में है गोपाल सिंह नेपाली और डी में है अरुण कमल। बताएं पीपल कविता के रचयिता कौन है? राइट आंसर मैं आप लोगों को बता देती हूँ, Option number C Gopal Singh Nepali is the right answer. इन्हीं के द्वारा रचित पाठ है, रचित कविता है पीपल। चलिए आगे बढ़ते हैं, तीस नंबर सवाल तक हो गया। अब यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन से स्टार्ट हो रहा है, इसलिए क्योंकि ये जो तीस नंबर सवाल है ना, ये चैप्टर नंबर थर्टीन एंड फोर्टीन को दोनों को मिक्स मिक्स करके हम लोग किए थे, टोटल तीस क्वेश्चन। अब यहाँ से जो सवाल स्टार्ट हो रहा है ये चैप्टर नंबर फिफ्टीन एंड सिक्सटीन, पंद्रह और सोलह चैप्टर को मिक्स करके है। तो देखिए सबसे पहला प्रश्न है कि बेलूर मठ कहाँ है? पता होगा आप लोगों को बेलूर मठ कहाँ है जी? तो ऑप्शन नंबर सी कोलकाता में है। ये तो एकदम हलवा क्वेश्चन है। आप लोग कितने लोग बेलूर मठ गए हैं कमेंट में लिखकर ज़रूर बताइए। चलिए आगे बढ़ते हैं। निराला जी का चरित्र कैसा था? ए में है घमंडी, बी में है दीनबंधु, सी में है ईर्ष्यालु और डी में है सभी। राइट आंसर हो जाएगा दो का option number B Dinbandhu. Nirala ji का चरित्र कैसा था? दीनबंधु, दिन भर दिन दुखियों की सेवा करते थे। दीनबंधु निराला पाठ की विधा है, बताएं। ऑप्शन ए में है निबंध, बी में है जीवनी, सी में है कविता और डी में है कहानी। क्या होगा राइट आंसर तीन नंबर सवाल का? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर, निबंध। दीनबंधु निराला क्या है? निबंध है जो कि निराला जी के ऊपर लिखा गया है। दीनबंधु निराला पाठ के लेखक हैं। ए में है प्रेमचंद, बी में है शिवपूजन सहाय, सी में अरुण कमल और डी में है वंशीधर श्रीवास्तव। सही जवाब हो जाएगा चार नंबर सवाल का option number B Shivpujan Sahay.
विवेकानंद सोसाइटी के विराट आयोजन के कार्यक्रम में निराला जी किस काम की जिम्मेदारी निभाते हैं? सही जवाब होगा पाँच का ऑप्शन नंबर ए, दरिद्र नारायण के भोजन का। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। बंगाली समाज के लोग निराला जी से किसकी रचना सुनना पसंद करते हैं? तो वो है रविंद्रनाथ की, रविंद्रनाथ की। Option number B is the right answer. आगे बढ़ते हैं फटाफट। सात नंबर सवाल, जो रहीम दिन ही लखै दिन बंधु समोहे किसके बारे में कहा गया है? तो ये कहा गया है निराला जी के बारे में। जो इंसान दिन भर दिन दुखियों की मदद करे वो दीनबंधु कहलाता है। ठीक है, निराला को दीनबंधु क्यों कहा गया? तो निराला जी को दीनबंधु कहा गया था दिन दुखियों की सेवा करने की वजह से। Option number C is the right answer. Deenbandhu किसके नाम के साथ जोड़ा गया है? दीनबंधु जो है ना, नाइन नंबर सवाल है ना, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, निराला के साथ जोड़ा गया है, दीनबंधु निराला। कंचन और यामिनी कभी डैश के भीतर झांकने न पाई, डैश के जगह खाली जगह क्या रहेगा? तो वो रहेगा निराला। कंचन और यामिनी कभी भी निराला के भीतर झांकने न पाई थी। निराला जी सच्चे अर्थों में किसके मित्र थे? निराला जी सच्चे अर्थों में किसके मित्र थे? तो सच्चे अर्थों में मित्र थे दिन दुखियों की। वो दिन दुखियों की बड़ा ही सेवा करते थे, दिन भर जितने भी गरीब लाचार लोग मिलते थे बहुत ज़्यादा सेवा करते थे, बहुत ज़्यादा मदद करते थे। बारह नंबर सवाल कि दीनबंधु निराला बंगीय समाज में किस तरह के घुल मिल जाते थे, किस तरह से घुल मिल जाते थे? तो right answer option number C, दूध मिश्री की तरह घुल जाते थे। आगे बढ़ते हैं। मुक्ति काशी होटल छोड़कर खेमा कहाँ गया? मुक्ता मुक्ति काशी नहीं, मुक्ता काशी, मुक्ता काशी होटल छोड़कर खेमा गया था एक शिक्षक के साथ। ठीक है, शिक्षक लेकर गए थे अपने साथ, उन्हीं के साथ गया था। खेमा शीर्षक कहानी के केंद्र में है, ए में है बाल विवाह, बी में है बेमेल विवाह, सी में है बाल मजदूरी और डी में है विधवा विवाह। तो आप लोग को पता होगा राइट आंसर चौदह का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, बाल मजदूरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला प्रश्न नंबर पंद्रह कि खेमा शीर्षक कहानी किस प्रथा पर करारा प्रहार करती है? ऑप्शन ए में है मजदूर पर, बी में है मजबूरी पर, सी में है बाल मजदूरी पर और डी में इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर पंद्रह नंबर सवाल का ऑप्शन नंबर सी, बाल मजदूरी पर करारा प्रहार करती है खेमा नाम का कहानी। आ, खेमा कहाँ काम करता था? खेमा काम करता था कसारा के होटल में। Option number D is the right answer. ये तो एकदम हलवा क्वेश्चन है। मुक्ता काशी होटल का मालिक कौन था? वो था Kasara. Option number A is the right answer. Hotel का मालिक कैसा था? होटल का मालिक बहुत ही ज़्यादा कठोर, क्रूर, निर्दयी था, यानी कि option number D is the right answer, उपर्युक्त सभी, ये सब था। होटल का मालिक कठोर भी था, क्रूर भी था और निर्दयी भी था। उन्नीस नंबर सवाल कि बाल मजदूरी की समस्या का वर्णन है कौन से चैप्टर में? तो उस चैप्टर का नाम है Khema. Option number A is the right answer. Khema मात्र डैश वर्ष का बाल श्रमिक था। कितने वर्ष का? तो आठ नौ वर्ष का, यही आठ नौ। Option number D is the right answer, लगभग आठ नौ वर्ष का बाल श्रमिक था। खेमा पर किसे दया आई? तो खेमा पर एक शिक्षक को दया आई थी और शिक्षक अपने साथ खेमा को लेकर चला गया था। खेमा पाठ की कौन सी विधा है? खेमा जो है आप लोग जानते हैं ये एक कहानी है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। कसारा ने खेमा को किस लिए फटकारा? चप्पल मांगने पर फटकारा था। बोला था खेमा की हम जब हम जाते हैं चाय देने के लिए और फिर ग्लास लाने के लिए तो ज़मीन बहुत ज़्यादा गर्म हो जा रही है, जिसकी वजह से हमारा पैर जल जा रहा है, तो आप हमें चप्पल ला दीजिए। चप्पल मांगने पर ही ज़ोर से कसारा ने खेमा को फटकारा था कि चप्पल चाहिए, रख दूंगा अभी एक चप्पल तुम्हारे सर पर, चलो भागो, चप्पल नहीं मिलेगा। <laughs> ठीक है, तो इस तरह की बातें होती है। तेईस का option number A is the right answer. Khema के पिता की आर्थिक स्थिति कैसी थी? तो खेमा के पिता की आर्थिक स्थिति अत्यंत दयनीय थी, दयनीय ही नहीं अत्यंत दयनीय, बहुत ज़्यादा गरीब थे ये। खेमा होटल में क्या करता था? तो खेमा जो है ना वो होटल में ग्राहक को चाय देता, कप धोता, टेबल साफ करता, ये सभी काम जो है ना खेमा करता था, यानी कि option number D is the right answer, उपर्युक्त सभी। I hope आप लोग डी लगाए होंगे। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ से फिर से क्वेश्चन नंबर वन से स्टार्ट हो रहा है क्वेश्चन। क्यों? क्योंकि अभी हम लोग किए ये पच्चीस क्वेश्चन, ये चैप्टर नंबर फिफ्टीन एंड सिक्सटीन, पंद्रह और सोलह को मिलाकर था। अब ये जो क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है एक नंबर सवाल से, ये कौन से चैप्टर का क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है? चैप्टर नंबर सेवनटीन एंड एटीन। पंद्रह सोलह का तो ये हो गया सोलह तक, और फिर ये सत्रह और अठारह दोनों को मिलाकर अब यहाँ से क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन है कि खुशबूदार अगरबत्तियाँ कौन बनाते हैं? तो खुशबूदार अगरबत्तियाँ बनाते हैं समाज के वंचित, गरीब और निसहाय लोग, यानी कि option number D is the right answer. आगे बढ़ते हैं फटाफट। दो नंबर सवाल कि सफलता की जननी कौन है? सफलता की जननी है श्रम। जितना ही ज़्यादा आप लोग श्रम करेंगे उतना ही आपको सफलता मिलेगी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। खुशबू रचते हैं हाथ क्या बनाते हैं? खुशबू रचते हैं हाथ जो है ना वो खुशबूदार अगरबत्तियाँ बनाते हैं। Option number D is the right answer. एकदम हलवा हलवा क्वेश्चन है, फटाफट आप लोग बताइए। और ये बहुत ही तेज़ रफ्तार चल रही है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की, इसीलिए जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी आप लोग जुड़ जाए और दूसरों को भी जोड़ दें, शेयर कर दें वीडियो को अभी तक शेयर नहीं किया है, लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मैं बीच में आप लोग को याद भी दिला दे रही हूँ। चार नंबर सवाल है कि हर काम की सफलता का राज क्या है? तो हर काम की सफलता का राज है श्रम। श्रम करो, हर काम सफल होगा आपका। खुशबू रचते हैं हाथ पाठ की विधाएं। बहुत सारे लोग बोलते हैं ना कि मैं काम कर रहा हूँ, श्रम कर रहा हूँ, लेकिन फिर भी आप मेरा मतलब सफलता नहीं मिल रही है। ऐसा वो रियल में श्रम कर ही नहीं रहे, मेहनत कर ही नहीं रहे। सही जगह मेहनत करेंगे सही समय पर तो आप लोग को सफलता ज़रूर मिलेगी। खुशबू रचते हाथ पाठ की जो ये विधा है, कौन सी पाठ की विधा है? तो ये है कविता। खुशबू रचते हाथ क्या है? ये एक कविता है। Option number B is the right answer. खुशबू रचते हाथ के कवि कौन है? इस चैप्टर के राइटर कौन है बताना है। राइट आंसर हो जाएगा option number D Arun Kamal. खुशबू रचते हाथ, कमल में ही खुशबू रहता है, कमल के फूल, कमल क्या है? फूल है, फूल में ही खुशबू रहता है। इसे आप लोग याद कर सकते हैं कि खुशबू रचते हाथ नाम के चैप्टर के राइटर है अरुण कमल। आगे बढ़ते हैं। अगरबत्ती बनाने वाले लोगों पर लिखी गई कविता है, वो है खुशबू रचते हैं हाथ। एकदम हलवा क्वेश्चन है, आप लोग आंख बंद कर यूँ चुटकियों में बता सकते हैं। फटाफट आंसर कीजिए। उभरी नसों वाले हाथ का अर्थ होता है, उभरी नसों वाले हाथ का अर्थ होता है बूढ़े लोग जो श्रम बहुत ज़्यादा किए हैं, बहुत ज़्यादा मेहनत किए हैं। ठीक है, खुशबू रचते हैं हाथ पाठ का मुख्य उद्देश्य क्या है? इस पाठ का मुख्य उद्देश्य है श्रम की महत्ता को प्रतिपादित करना। आगे बढ़ते हैं फटाफट। दस नंबर सवाल कि पीपल के पत्ते से नए नए हाथ का अर्थ क्या होता है, बताना है। तो पीपल के पत्ते से नए नए हाथ का अर्थ होता है नन्हे बच्चों के कोमल हाथ, जो बचपन से ही क्या करते हैं, श्रम करना स्टार्ट कर देते हैं, मेहनत करना। खुशबू रचने वाले हाथ किस परिस्थिति में रहने को विवश है? ऑप्शन ए में है सुलभ, बी में है दुर्गम, सी में है दयनीय और डी में है अच्छी। तो राइट आंसर हो जाएगा ग्यारह नंबर सवाल का ऑप्शन नंबर सी, दयनीय स्थिति में रहने को विवश है खुशबू रचने वाले हाथ। बिहार की बेटी की असाधारण विशेषताओं का उद्घाटन किया गया है कौन से चैप्टर में? तो वो है हौसले की उड़ान नाम के चैप्टर में। ठीक है, जैनब खानम किस जिले की है? जैनब खानम जो है ना वो शिवहर जिले की है। Option number B is the right answer. I hope आप लोग भी लगाए होंगे, जो कि बिल्कुल सही जवाब है। बिहार की बेटियां, बिहार की बेटियां असाधारण प्रतिभा की धनी है। Option number C is the right answer. Mohammad Abdul Rahman Khan की पोती कौन है? ऑप्शन ए में है जैनब आबदीन, बी में है जैनब खानम, सी में है कहकशा रिजवी और डी में है जुबैदा बेगम। राइट आंसर हो जाएगा पंद्रह नंबर सवाल का ऑप्शन नंबर बी, जैनब खानम नाम रहता है उनका। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सोनी किसकी बेटी है? सोनी जो है ना वो बेटी है विष्णु शंकर तिवारी की। Option number A is the right answer. फटाफट आगे बढ़ते हैं। कदम किस जिले की है? कदम किस जिले की है? ए में है भागलपुर, बी में है मुंगेर, बी सी में है बेगूसराय, डी में है सहरसा। फटाफट बताएं इसका आंसर। राइट आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर बी, मुंगेर जिले की है कदम, कदम नरेगा। जैनब खानम लड़कियों को क्या सिखलाती हैं? तो वो सिखलाती हैं कराटे। ब्लू बेल्ट भी प्राप्त है जैनब खानम को, इसलिए वो कराटे सिखाती हैं। हौसले की उड़ान पाठ की विधा है। ये चैप्टर क्या है? हौसले की उड़ान, ये एक निबंध है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, जो कि बिहार की बेटियों के ऊपर लिखा गया है। गुड़िया किस जिले की रहने वाली है? गुड़िया जो है ना वो रहने वाली है कौन से जिले की? Rohtas. Option number C is the right answer. आगे बढ़ते हैं। कदम पढ़ लिख कर क्या बनना चाहती है? तो वो बेचारी कदम नरेगा जो है ना वो डॉक्टर बनना चाहती है। Option number B is the right answer. Gudiya कहाँ की रहने वाली थी? एक मिनट, हाँ रुक जाइए रुक जाइए, हाँ गुड़िया कहाँ की रहने वाली थी? तो वो रहने वाली थी नोखा, नोखा प्रखंड के। अध्ययन विरोधी तत्वों को किसने धूल चटा दिया? कदम ने। Option number A is the right answer. चौबीस नंबर सवाल कि सोनी किस प्रतियोगिता में पहला स्थान प्राप्त की? तो वो था एथलेटिक्स प्रतियोगिता, प्रथम स्थान प्राप्त की थी सोनी उस प्रतियोगिता में। पच्चीस नंबर सवाल कि कितने किलोमीटर पैदल चलकर गुड़िया ने नोखा के उत्प्रेरण केंद्र पहुंचकर अपना नामांकन कराया? तो वो तेरह किलोमीटर पैदल चलकर गई थी, यानी कि option number C is the right answer. आगे बढ़ते हैं। अब देखिए फिर से यहाँ पर वन से क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है, क्योंकि ये जो हम लोग पच्चीस क्वेश्चन किए ये चैप्टर नंबर सेवनटीन और एटीन को मिलाकर था। अब यहाँ से आप लोगों का जो स्टार्ट हो रहा है क्वेश्चन, ये चैप्टर नंबर उन्नीस और बीस दोनों चैप्टर को मिलाकर है। तो देखिए सबसे पहला प्रश्न है कि जननायक कर्पूरी ठाकुर थे, क्या थे वो? तो वो एक गरीबों का मसीहा थे। Option number B is the right answer. आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगस्त की क्रांति कब हुई थी? अगस्त की क्रांति हुई थी उन्नीस सौ बयालीस में। Option number C is the right answer, याद रखना है आप लोगों को। चलिए आगे बढ़ते हैं। जननायक कर्पूरी ठाकुर जयप्रकाश नारायण की आज़ाद दास्ता के सदस्य कब बने? तो वो बने थे उन्नीस सौ बयालीस में। Option number C is the right answer. आगे बढ़ते हैं। सन उन्नीस सौ सड़सठ में बिहार के मुख्यमंत्री बने थे कौन? तो वो थे जननायक कर्मू कर, जननायक कर्पूरी ठाकुर। सन उन्नीस सौ सड़सठ में बने थे बिहार के मुख्यमंत्री। आगे बढ़ते हैं। पाँच नंबर सवाल, कर्पूरी ठाकुर के माता का नाम क्या था? माता जी का नाम बताना है, तो वो था Ram Dulari Devi. Option number A, I hope आप लोग लगाए होंगे, जो कि बिल्कुल सही जवाब है। सिक्स नंबर सवाल कि कर्पूरी ठाकुर पहली बार जेल कब गए? तो वो जेल गए थे तेईस अक्टूबर उन्नीस सौ तिरालीस ईस्वी में। ठीक। नेक्स्ट प्रश्न है कि स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात डैश में प्रथम आम चुनाव हुआ। कब प्रथम आम चुनाव हुआ बताना है आप लोगों को। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद मैं आप लोगों को बता दूं कि उन्नीस सौ बावन में प्रथम आम चुनाव हुआ था। तो option number C is your right answer. अगला प्रश्न है कि कर्पूरी ठाकुर की मृत्यु कब हुई? तो ऑप्शन ए में है बारह जनवरी उन्नीस सौ सतासी, बी में है बारह जनवरी उन्नीस सौ अट्ठासी, सी में है बारह अगस्त उन्नीस सौ सतासी और डी में है बारह अगस्त उन्नीस सौ अट्ठासी। लेकिन इसका राइट आंसर मैं आप लोगों को बता दूं क्या हो जाएगा, चारों में से कोई भी नहीं होगा। जी हाँ, चार मतलब सही ऑप्शन तो दिया ही नहीं है इसमें। राइट आंसर पता है क्या होगा? कर्पूरी ठाकुर की मृत्यु हुई थी सत्रह फरवरी, सत्रह फरवरी उन्नीस सौ अट्ठासी में। ये है सही आंसर। और ऑप्शन में आप लोग को नहीं दिखाई दे रहा है, तो इस तरह जब आप लोग के Board Exam में क्वेश्चन पूछेगा ना तो उसमें दिया रहेगा सही आंसर। यहाँ पर गलती से ना नहीं टाइप हुआ है, बट कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं। नाइन नंबर सवाल कि उन्नीस सौ बावन में किस पार्टी से कर्पूरी ठाकुर विधानसभा के सदस्य बने थे? तो वो थे सोशलिस्ट पार्टी से जो है ना कर्पूरी ठाकुर विधानसभा के सदस्य बने थे। Option number C is your right answer. आगे बढ़ते हैं। कर्पूरी ठाकुर को गीत गाने के साथ बजाने का क्या बजाने का शौक था? डैश के जगह क्या रहेगा? तो आप लोगों को पता है, ये भी मैं आप लोगों को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ। उन्हें डफली बजाने का बहुत ज़्यादा शौक था। तो option number A is the right answer. Karpoori Thakur Bihar के मुख्यमंत्री कितनी बार बने थे? कर्पूरी ठाकुर जो है ना वो बिहार के मुख्यमंत्री दो बार बने थे। Option number B is the right answer. Karpoori Thakur ने आईए की परीक्षा पास की, कब पास की? तो उन्नीस सौ बयालीस में पास किए थे। I hope आप लोग डी लगाए होंगे, जो कि बिल्कुल सही जवाब है।
बारह का डी। चलिए तेरह नंबर सवाल कि जननायक कर्पूरी ठाकुर पाठ की विधा है, ये जो चैप्टर है ये क्या है? संस्मरण है कि निबंध है कि जीवनी है कि कहानी है? राइट आंसर होगा तेरह नंबर सवाल का ऑप्शन नंबर सी जीवनी, जननायक कर्पूरी ठाकुर की जीवनी है। कर्पूरी ठाकुर का जन्म कब हुआ था? तो कर्पूरी ठाकुर का जन्म हुआ था चौबीस जनवरी उन्नीस सौ इक्कीस, यानी कि option number A is your right answer. अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर पंद्रह कि कर्पूरी ठाकुर के पिताजी का नाम क्या था? उनके पिताजी का नाम बताना है, उनका नाम था Gokul Thakur. Option number B is your right answer. I hope आप लोग एकदम सही सही लगा रहे हैं। सोलह नंबर सवाल है कि कर्पूरी ठाकुर का जन्म किस राज्य में हुआ था? तो उनका जन्म हुआ था बिहार राज्य में। Option number C is the right answer. आगे बढ़ते हैं, कर्पूरी ठाकुर ने कॉलेज त्याग किया सन किस सन में? तो वो सन था उन्नीस सौ बयालीस में उन्होंने कॉलेज त्याग कर दिया। उन्नीस सौ बावन ईस्वी के आम चुनाव में डैश है, कहाँ से कर्पूरी ठाकुर विजयी घोषित हुए? कहाँ से विजयी घोषित हुए थे, कहाँ से जीते थे? तो वो था समस्तीपुर के ताजपुर विधानसभा, ताजपुर विधान समस्तीपुर के ताजपुर विधानसभा से वो विजयी घोषित हुए थे। लक्ष्मीबाई कहाँ की रानी थी? ये एकदम हलवा क्वेश्चन है। लक्ष्मीबाई भाई झांसी की रानी थी, झांसी की रानी आई सुने हैं ना, इसीलिए झांसी की रानी पाठ की विधा है, ये क्या है? ये जीवन वृत्त कविता है। Option number B is the right answer. आगे बढ़ते हैं, झांसी की रानी ने लड़ाई लड़ी किससे? तो लड़ाई लड़ी थी झांसी की रानी अंग्रेज़ों से, ये तो बच्चा बच्चा जानता है। Option number D is the right answer. प्रथम भारतीय स्वतंत्रता संग्राम कब हुआ था? तो वो हुआ था अठारह सौ सत्तावन में। प्रथम भारतीय स्वतंत्रता संग्राम अठारह सौ सत्तावन की क्रांति कोई नहीं भूल सकता है। तो Option number B is the right answer. Jhansi की रानी किन कविता, झांसी की रानी किन की कविता है? मतलब राइटर कौन है? झांसी की रानी नाम की कविता के राइटर का नाम बताना है। राइट आंसर है सुभद्रा कुमारी चौहान, यही है राइटर कविता के कवि। आ, कानपुर के नाना साहब की बहन कौन थी? कानपुर के नाना साहब की बहन थी Lakshmibai. Option number A is the right answer. आगे बढ़ते हैं, मृत्यु के समय लक्ष्मीबाई की उम्र कितनी थी बताना है। तो जब मृत्यु हुई ना रानी लक्ष्मीबाई की, तब उनकी उम्र तेईस वर्ष थी। Option number B is the right answer. आगे बढ़ते हैं, छब्बीस नंबर सवाल कि बूढ़े भारत में आई फिर से नई जवानी थी काव्य पंक्ति में भारत को बूढ़ा कहा गया है क्योंकि भारत का इतिहास पुराना है। Option number C is the right answer. I hope आप लोग सी लगाए होंगे, जो कि बिल्कुल सही जवाब है। वीर शिवाजी की गाथा है उसको याद जुबानी थी काव्य पंक्ति है, पता है ये कौन से चैप्टर से लिया गया है? झांसी की रानी। Option number A is the right answer. आगे बढ़ते हैं, लक्ष्मीबाई को किसका अवतार माना गया है? तो लक्ष्मीबाई को आप लोग को पता होगा, चैप्टर पढ़े होंगे तो उनको दुर्गा का अवतार माना गया है। ठीक है, झांसी पर अधिकार करने के पश्चात लक्ष्मीबाई किधर बढ़ी? तो इसका सही जवाब होगा, सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी कालपी। कालपी की ओर बढ़ी थी रानी लक्ष्मीबाई झांसी पर अधिकार करने के बाद। आगे बढ़ते हैं, तीस नंबर सवाल है कि काना कौन थी? ऑप्शन ए में है गायिका, बी में लक्ष्मीबाई की सहेली, सी में है कालपी की रानी और डी में है इनमें से कोई नहीं। इसका भी सही उत्तर होगा, सही आंसर ऑप्शन नंबर बी लक्ष्मीबाई की सहेली थी काना। आगे बढ़ते हैं फटाफट। और हाँ, अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो फटाफट लाइक कर दे, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और वीडियो को सबसे ज़्यादा आप लोग को शेयर करना है, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कर दे ताकि सभी लोग इस टेंथ क्लास के non hindi के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की रफ्तार को पकड़ सके। खुद पकड़े आप लोग इस टेंथ क्लास के जो non hindi का ये रफ्तार चल रहा है इसमें आप लोग खुद जुड़े और दूसरों को भी जोड़े, ठीक है, क्योंकि ये ज़बरदस्त सीरीज़ है 2023 के Board Exam के लिए। Board Exam 2023 के लिए ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट एकदम अमृत के समान है आप लोगों के लिए। एक वीडियो से आप लोगों का सारा ऑब्जेक्टिव क्लियर हो जाने वाला है, ठीक है। तो शेयर ज़रूर करें, अभी तक शेयर नहीं किए तो। चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट क्वेश्चन की तरफ रफ्तार में। अब यहाँ से आप लोग का क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है एक नंबर से, क्यों? क्योंकि ये जो हम लोग 30 क्वेश्चन किए ना, ये 30, ये चैप्टर नंबर 19 एंड 20, 19 और 20 दोनों चैप्टर को मिलाकर था 30 क्वेश्चन। अब यहाँ से जो आप लोग का सवाल स्टार्ट हो रहा है एक नंबर से, ये स्टार्ट हो रहा है 21, 22 और 23, तीनों चैप्टर को मिलाकर। और आप लोग को पता होना चाहिए कि टेंथ क्लास के non hindi के बुक में टोटल 23 ही चैप्टर है, यानी कि 21, 22, 23। अब ये तीनों को मिलाकर ये क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है। चलिए इसको भी फटाफट कर देते हैं और उसके बाद से आप लोग का खत्म ऑब्जेक्टिव। तो देखिए सबसे पहला प्रश्न है कि चिकित्सा का चक्कर पाठ की विधा है, बताएं। ऑप्शन ए में है निबंध, बी में है जीवनी, सी में है हास्य व्यंग और डी में है डायरी। तो चिकित्सा का चक्कर ये जो पाठ की विधा है ये एक हास्य व्यंग है, यानी कि एक का option number C is the right answer. आगे बढ़ते हैं, चिकित्सा का चक्कर के लेखक हैं। ऑप्शन ए में है बेढब बनारसी, बी में है शिवपूजन सहाय, सी में है दिनकर और डी में है वंशीधर श्रीवास्तव। राइट आंसर हो जाएगा दो का option number A, Bedhab Banarasi ji हैं चिकित्सा का चक्कर नाम के चैप्टर के राइटर। आगे बढ़ते हैं, चिकित्सा का चक्कर पाठ के माध्यम से लेखक ने डैश विरोधाभास विरोधाभासाओं को सफलतापूर्वक उभारा है। तो डैश की जगह क्या रहेगा बताइए। तो आप लोग को पता है चिकित्सा का चक्कर नाम का जो चैप्टर है उसमें राइटर जो है ना, लेखक, वो चिकित्सा पद्धति, चिकित्सा पद्धति के विरोधाभासाओं को सफलतापूर्वक उभारा है, यानी कि option number A is the right answer. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कि डैश चिकित्सा में अंग्रेजी दवा सुई आदि दिया जाता है। कौन सी चिकित्सा में अंग्रेजी दवा सुई वगैरह दिया जाता है बताएं। पता होगा आप लोगों को, बी अंग्रेजी चिकित्सा में ही अंग्रेजी दवा और सुई वगैरह दिया जाता है। आगे बढ़ते हैं पाँच नंबर सवाल, रसगुल्ले छायावादी कविताओं की भांति डैश नहीं थे। तो क्या नहीं थे? तो सूक्ष्म नहीं थे। Option number C is the right answer. किस चिकित्सा में जड़ी बूटी से बनी औषधि दी जाती है? कौन से चिकित्सा में बताइए। आप लोगों को पता है ना जड़ी बूटी किसमें दी जाती है? आयुर्वेदिक में, यानी कि option number A is the right answer. एकदम हलवा क्वेश्चन था। आगे बढ़ते हैं, लेखक को किस समय भोजन लेने की आदत थी? तो शाम को भोजन लेने की आदत थी। किसने कहा मुझे आज सिनेमा जाना है? लेखक की पत्नी। जी हाँ, बिल्कुल सही जवाब है आप लोगों का, अगर बी लगाए हैं तो। आगे बढ़ते हैं। लेखक लखनऊ क्यों जाना चाहते थे? लेखक लखनऊ इसलिए जाना चाहते थे क्योंकि उनका इलाज हो सके, यानी कि option number B is the right answer. बेहतर चिकित्सा हेतु लेखक लखनऊ लखनऊ जाना चाहते थे। सुदामा अपने मित्र से मिलने कहाँ गए थे? बताएं। ऑप्शन ए में है मथुरा, बी में है द्वारिका, सी में है उज्जैन और डी में है वृंदावन। राइट आंसर हो जाएगा सवाल नंबर दस का ऑप्शन नंबर बी, द्वारिका गए थे सुदामा अपने मित्र भगवान श्री कृष्ण से मिलने के लिए। सुदामा का पैर किसने धोया? तो सुदामा का पैर जो है ना वो श्री कृष्ण ने धोया, उनके अश्रु से ही धुल गए, आंसू से ही। इतना ज़्यादा रोए ना भगवान श्री कृष्ण कि उनके आंसू से ही सुदामा के पैर धुल गए। बारह नंबर सवाल है कि सुदामा थे क्या थे? ऑप्शन ए में श्री कृष्ण के बाल सखा और बी में है अति दीन, सी में है हरि भजन में लीन और डी में है सभी। तो देखिए सुदामा जो थे वो श्री कृष्ण के बाल सखा भी थे और सुदामा अति दीन भी थे, हरि भजन में लीन भी रहते थे, यानी कि option number D is the right answer, सभी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन कि सुदामा चरित पाठ की विधा है। सुदामा चरित ये जो चैप्टर है, ये पाठ ये क्या है? कविता है कि आत्मकथा है कि डायरी है कि कहानी है? तो सुदामा चरित जो है ना ये एक कविता है। Option number A is the right answer. Sudama Charit के रचनाकार कौन है? इस चैप्टर के राइटर कौन है बताना है। इसका सही जवाब होगा option number C Narottam Das, Sudama Charit नाम के चैप्टर के राइटर हैं। पंद्रह नंबर सवाल, सुदामा किससे मिलने द्वारिका गए? तो श्री कृष्ण से मिलने के लिए द्वारिका गए थे सुदामा। किसने सुदामा को श्री कृष्ण के पास जाने के लिए विवश किया? तो आप लोग जानते ही हैं, ये भी मैं आप लोग को ऑलरेडी ऑल चैप्टर पढ़ा चुकी हूँ, तो आप लोग को पता होगा कि सुदामा की पत्नी जो है ना वो कृष्ण के पास जाने के लिए विवश की थी। तो option number C is the right answer. Sudama की आर्थिक स्थिति कैसी थी? तो सुदामा की आर्थिक स्थिति अति दीन थी, अत्यंत दीन। Option number C is the right answer. बचपन में कृष्ण सुदामा कहाँ पढ़ते थे? तो बचपन में जो है ना वो कृष्ण और सुदामा संदीपन मुनि के पास पढ़ते थे। ऑप्शन नंबर ए हो गया बिल्कुल सही जवाब। आगे बढ़ते हैं, राह कौन भटक गया है? राह कौन भटक गया है? तो आप लोगों को ऑप्शन में दिखाई दे रहा होगा, हाँ, हिरण का बच्चा। उन्नीस का ऑप्शन नंबर डी, हिरण का बच्चा राह भटक गया है, क्योंकि चैप्टर का नाम ही है राह भटके हिरण के बच्चे को। साफ साफ चैप्टर से ही, चैप्टर के नाम से ही दिख जा रहा है, टाइटल से ही। कवि हिरण के बच्चे को क्या आश्वासन देता है? वो कवि जो है ना, यानी कि राह भटके हिरण के बच्चे को नाम का जो चैप्टर के राइटर है कवि, वो हिरण को यही आश्वासन देते हैं कि तुम्हारी माँ मिल जाएगी, तुम डरो मत, तुम्हारी माँ मिल जाएगी। आगे बढ़ते हैं, हमें निराश ना होकर प्रकृति प्रदत्त वस्तुओं को क्या करना चाहिए? तो हमें निराश ना होकर प्रकृति प्रदत्त वस्तुओं को उपभोग करना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। हिरण के बच्चे के लिए कौन दुखी था? तो हिरण के बच्चे के लिए कवि दुखी थे। Option number C is the right answer. I hope आप लोग सी लगाए होंगे, जो कि बिल्कुल सही जवाब है। तेईस नंबर सवाल की राह भटके हिरण के बच्चे को कविता के रचयिता हैं, राइटर कौन है? तो ऑप्शन ए में है नरोत्तम दास, बी में है कबीर दास, सी में है डॉक्टर नी और डी में है सुभद्रा कुमार, सुभद्रा कुमारी चौहान, कुमार नहीं। तो इसका राइट आंसर तेईस का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, डॉक्टर नी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। राह भटके हिरण के बच्चे को पाठ में जीवन का अर्थ है। ऑप्शन ए में है प्रयास करते रहना, बी में है चुपचाप बैठे रहना, सी में है जिद्दी होना और डी में है सावधान होना, सावधान नहीं रहना। तो चौबीस नंबर सवाल का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा प्रयास करते रहना। जीवन का अर्थ है प्रयास करते रहना, राह भटके हिरण के बच्चे को नाम के चैप्टर के अनुसार। ठीक है, राह भटके हिरण के बच्चे को कैसी, कैसे कविता है, कैसे नहीं कैसी कविता है बताना है। ऑप्शन ए में है मनोवैज्ञानिक, बी में है अत्यंत मार्मिक, सी में है व्यंग्यात्मक और डी में है देशभक्ति। तो राह भटके हिरण के बच्चे को ये जो कविता है ना, ये एक अत्यंत मार्मिक कविता है। Option number B is the right answer. छब्बीस नंबर सवाल की वेदना का अर्थ होता है, वेदना का अर्थ होता है पीड़ा। ऑप्शन नंबर ए हो गया बिल्कुल सही जवाब। I hope आप लोग ए लगाए होंगे। अगला प्रश्न, जाड़े की रात में पहाड़ पर कौन रो रहा है? तो जाड़े की रात में हिरण रो रहा है, हिरण का बच्चा। ठीक है, बेढब बनारसी कितने साल के हट्टे कट्टे आदमी थे? तो बेढब बनारसी जो है ना वो पैंतीस साल के हट्टे कट्टे आदमी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रसगुल्ले किसके यहाँ से आया था? रसगुल्ले जो है ना वो प्रसाद जी के यहाँ से आया था, जिसको लेखक खाए और उसके बाद से उनका तबीयत खराब हो गया। लेखक की नींद कब खुली? तो लेखक की नींद खुली थी रात तीन बजे। अगला सवाल कि डॉक्टर चूहानाथ कातर जी की फीस कितनी थी? ऑप्शन ए में है सात रुपये, बी में है नौ रुपये, सी में है बारह रुपये और डी में है पंद्रह रुपये। तो बताएं सही जवाब क्या होगा? इकतीस नंबर सवाल का सही जवाब मैं बता देती हूँ, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा नौ रुपये। नौ रुपये फीस थी और उस वक्त ये नौ रुपये ज़्यादा होता था। आगे बढ़ते हैं। डॉक्टर चूहानाथ कातर जी जो थे, जिस दवाई की शीशी लेखक को दिए वह कितने आने में मिलती थी बताइए। ऑप्शन ए में है ग्यारह आना, बी में अठारह आना, सी में है बारह आना और डी में है पंद्रह आना। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी अट्ठारह आना। Option number B is the right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं। तैंतीस नंबर सवाल, एक दांत उखड़वाने में कितना आने लगते थे? एक दांत को उखड़वाने के लिए लगते थे तीन आने। ठीक है, चलिए फटाफट आगे बढ़ते हैं। चूहानाथ कातर जी ने F F R C S कहाँ से की थी? ऑप्शन ए में है अमेरिका, बी में है फ्रांस, सी में है लंदन और डी में है रूस। तो चूहानाथ कातर जी थे ना, वो एफ आर सी एस जो है ना किए थे लंदन से। Option number C is the right answer.
बेढब बनारसी लेखक जो है बेढब बनारसी, उनकी इच्छा क्या थी? ऑप्शन ए में है बीमार पड़ने की, सी में है, बी में है सिनेमा देखने की, सी में है हॉकी खेलने की और डी में है किताब लिखने की। तो आप लोग को पता होगा लेखक बेढब बनारसी जी की इच्छा थी कि वो बीमार पड़ जाए, बीमार पड़ने की, और इनकी इच्छा पूरी भी हुई और इतना तेज बीमार पड़े कि कोई डॉक्टर इनका इलाज नहीं कर पाया। लास्ट में इनकी ये अपने बीवी का बात माने और उसी से ठीक हो गए। छत्तीस नंबर सवाल है कि नरोत्तम दास हैं। ऑप्शन ए में है कवि, बी में है कहानीकार, सी में उपन्यासकार और डी में है निबंधकार। तो नरोत्तम दास क्या है बताएं? नरोत्तम दास एक कवि है, यानी कि option number A is the right answer. Next question, सैंतीस नंबर सवाल कि सुदामा चरित किस भाषा में लिखी गई है? ए में है अवधी, बी में है व्रज भाषा, सी में है मगही और डी में है खड़ी बोली। तो सुदामा चरित नाम का जो कविता है वो लिखा गया है व्रज भाषा में। Option number B is the right answer. अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर थर्टी एट, सुदामा के पैर कैसे धुल गया? तो कृष्ण भगवान के आंसू से। Option number C is your right answer. I hope आप लोग सी लगाए होंगे, एकदम हलवा क्वेश्चन था। अगला सवाल है कि कविराज पंडित सुखदेव शास्त्री बुलाने पर किस चीज़ से आए? ऑप्शन ए में है साइकिल, बी में है कार, सी में है पालकी और डी में है मोटरसाइकिल। बिल्कुल सही सोचे हैं आप लोग, बिल्कुल सही जवाब लगाए हैं, ऑप्शन नंबर सी पालकी। हाँ, वो पालकी में आए थे कविराज पंडित सुखदेव शास्त्री। चालीस नंबर सवाल जो कि लास्ट सवाल है कि राय कृष्ण दास हफ्ते में कितनी बार दाढ़ी बनाते थे? ए में है सात बार, बी में है आठ बार, सी में है नौ बार और डी में है दस बार। तो राय कृष्ण दास जो है ना वो हफ्ते में नौ बार दाढ़ी बनाते थे, यानी कि option number C is the right answer.
तो ये था टेंथ क्लास के नॉन हिंदी का ऑल चैप्टर का ऑल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। आज के इस वन शॉट वीडियो में मैं आप लोगों को कंप्लीट करा दी। आई होप लगभग क्वेश्चन पर आप लोग का कमांड होगा, क्योंकि सारा क्वेश्चन तो चैप्टर से ही उठाया गया है और ऑल चैप्टर को मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ। अगर आप लोग अभी भी पढ़ना चाहते हैं तो इस चैनल के प्लेलिस्ट में चले जाइए, क्लास टेंथ नॉन हिंदी के नाम से प्लेलिस्ट सेव मिलेगा, वहाँ से आप लोग वन बाई वन करके ऑल चैप्टर पढ़ सकते हैं, ठीक है। और लास्ट में एक और ज़रूरी बात मैं बता दूँ, टेंथ क्लास की ये नॉन हिंदी का तो ऑब्जेक्टिव हो गया वन शॉट, आज की इस क्लास में टोटल ऑब्जेक्टिव कंप्लीट हो गया। अब अगर आप लोग टेंथ क्लास के नॉन हिंदी का सब्जेक्टिव क्वेश्चन वाला वीडियो नहीं देखे ना तो ज़रूर देखिए। ठीक इसके पहले मैं आप लोगों को टेंथ क्लास के नॉन हिंदी के सब्जेक्टिव क्वेश्चन कराई थी, ठीक है, तो उसका वो वीडियो आप लोगों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आज के इस वीडियो में ऑब्जेक्टिव कंप्लीट, और इसके पहले मैं जो वीडियो अपलोड की हूँ ना उसमें टेंथ क्लास के नॉन हिंदी का सब्जेक्टिव क्वेश्चन करा दी थी, ऑल सब्जेक्टिव क्वेश्चन, मतलब आप लोग के एग्जाम में जो भी क्वेश्चन पूछेगा उन्हीं सब्जेक्टिव क्वेश्चन में से पूछेगा। और मैं आप लोग को बोली हूँ कि वो वीडियो आप लोग के लिए अमृत के समान है, तो वो वीडियो आप लोग जरूर देखिएगा। सारा सब्जेक्टिव क्वेश्चन आप पर आप लोग को कमांड कर लेना है। अगर नहीं देखें तो ज़रूर देखिए, इस चैनल के प्लेलिस्ट में चले जाइए या फिर आई बटन में लिंक डाल दे रही हूँ मैं, आई बटन को क्लिक करके आप लोग उस वीडियो को देख सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद से टेंथ क्लास के उर्दू का भी मैं कंप्लीट करा चुकी हूँ, टेंथ क्लास के उर्दू का all objective one shot video में कंप्लीट करा चुकी हूँ, उसको भी आप लोग देख लीजिए, ऑब्जेक्टिव का टेंशन खत्म। उसके बाद से टेंथ क्लास के उर्दू के सब्जेक्टिव क्वेश्चन का भी मैं टेंशन खत्म कर चुकी हूँ आप लोगों का, दो तीन नंबर वाला अलग से कराई हूँ सब्जेक्टिव क्वेश्चन, और टेंथ क्लास के उर्दू का पाँच नंबर वाला सब्जेक्टिव क्वेश्चन अलग उसका वीडियो बना है, तो वो दोनों वीडियो जरूर देख लीजिएगा, सब्जेक्टिव का भी टेंशन खत्म। तो देखिए यहाँ पर टेंथ क्लास के उर्दू का ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों मैं करा चुकी हूँ, तो आप लोग इसमें टेंशन फ्री हो जाएंगे। उसके बाद से आज टेंथ क्लास के non hindi का ऑब्जेक्टिव करा दी और सब्जेक्टिव ऑलरेडी करा ही चुकी हूँ, तो उर्दू और हिंदी का तो आप लोग टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ऑल कंप्लीट करा चुकी हूँ। अगर देख लेते हैं तो समझिए कि आप लोग का तो भाई बल्ले बल्ले है। सारा क्वेश्चन जब आप लोग जाएंगे ना Board Exam देने के लिए तो सारे क्वेश्चन का आंसर एकदम सही सही लगा कर आएंगे और एकदम सही सही बना कर आएंगे, अगर वीडियो देखे हैं तो। और सारे ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव जितना भी मैं कराई हूँ उन पर अगर आप लोग का कमांड है तो ठीक है। तो आई होप आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आया होगा। कोई भी कंफ्यूजन हो कमेंट में पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आया ना तो कमेंट में लिख कर बताएं कि हाँ हमें समझ में आया। और वीडियो को लाइक करना नहीं भूलना है। अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए तो फटाफट लाइक करें, शेयर कर दे चारों तरफ अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें। और अगर आप लोग चैनल पर नए आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। उससे होगा ये कि मेरी रोज आने वाली ऑल वीडियो और ऑल लाइव क्लास का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। ठीक, तो फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।